Hello everyone, it's unit number ten. या आप कह लो कि जो सीरीज़ जो 2024 के लिए है uh, उसका ये दसवां लेक्चर है। और दसवां लेक्चर का मतलब है कि यहाँ पर हम हेल्थ एंड डिजीज़ से जुड़ी बातें करने वाले हैं। हेल्थ और डिजीज़ के साथ इस चैप्टर में कुछ IMMUNISATION प्रोग्राम भी हैं जहाँ पर UPSC में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे कवर करेंगे। मैं Dr. Ravi Agrahari आप सबका Purvanchal IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत करता हूँ। ये वो टेलीग्राम चैनल है जहाँ से आप जाकर ये इस पीडीएफ का पीडीएफ को सीधा डाउनलोड कर सकते हैं। So stay connect with me on the Telegram. और यहाँ पर आपको आगे के फ्यूचर के भी सारे अपडेट्स दिए जाते हैं जो किताबों वगैरह में मैं समय के साथ अपडेट करता हूँ, चाहे वो साइंस एंड टेक का हो या फिर एनवायरनमेंट का हो। यही वीडियोज़ हैं जो आपको मैं क्लासेस ले रहा हूँ साइंस टेक और इसके साथ एनवायरनमेंट की। ये सारी की सारी क्लासेस ही जो पीपीटीज़ वगैरह होते हैं इन्हों को आगे की एडिशंस के बुक में अपडेट किए जाते हैं। सो काइंडली ये सारे के सारे पीडीएफ इसको निकाल लीजिए, इसका प्रिंट आउट भी निकाल लीजिएगा, पीडीएफ लेकर प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा इस टेलीग्राम चैनल से। इसके अलावा आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम और सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे भी मिल जाऊंगा। इसके अलावा यूट्यूब पे जहां पर आप लगातार इस वीडियोस को सुन रहे होते हैं। सो, आइए बात करते हैं चैप्टर्स पे, जिसको लेके मैं ये पूरा का पूरा लेक्चर आपको दे रहा हूँ। Health and disease with various IMMUNISATION program. Book में भी आप चलेंगे तो ये यूनिट नंबर टेन ही है। ओके, तो आपको यूनिट नंबर टेन में नए अपडेट्स क्या हैं वो यहाँ मिल जाएंगे स्टैटिक पार्ट के अलावा जो आपने क्लास में मेरे साथ किए हुए हैं। सो, यहाँ पर जो पहला डिस्कशन है वो है हेपेटाइटिस ए वैक्सीन के बारे में। और हेपेटाइटिस ए वैक्सीन जो है वो भारत ने डेवलप किया है हाल ही में और जो न्यूज़ में रहा है। हैदराबाद बेस्ड एक कंपनी है जिसका नाम है I I L, Indian Immunologist Limit, Immunological Limiteds. इन्होंने बनाया भारत का पहला indigenously develop hepatitis A vaccine जिसका नाम है हैवीश्योर। ये नाम थोड़ा ध्यान रखना, हैवीश्योर न्यूज़ में रहा है और ये न्यूज़ जनवरी 2020 24 का है। अगर हम इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करें तो ये सब्सिडरी है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का। और नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड जो है वो 1965 में स्टैब्लिश किया गया था। स्पेशली पर्पज़ ये था कि डेयरी में काफ़ी हद तक विकास किया जाए भारत में, भारत को सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाया जाए। अगर हम हैवीश्योर की बात करें जो कि एक हेपेटाइटिस ए वैक्सीन है, तो इसके कुल दो डोज आपको लेने होते हैं और पहला डोज जो लेना होता है वो एक्चुअल में आपको 12 मंथ के आसपास लेना होता है और पहले डोज के बाद जो दूसरा डोज है उसमें लगभग सिक्स मंथ का इंटरवल रखा जाता है। सो, ये काफ़ी कारगर वैक्सीन है जो डेवलप की गई है। हैवीश्योर याद रखना, ये पेपर में अगर क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से कर सकते हैं। फ़िलहाल इसके बारे में आपको जो भी IMMUNISATION वगैरह के बारे में है डॉक्टर से ही आपको प्रिस्क्रिप्शंस वगैरह लेने होंगे। हैवीश्योर के बारे में बात करें तो इंडिया की जो डिपेंडेंसी है हेपेटाइटिस वैक्सीन्स को लेकर बाहर के कंट्रीज से हम जिनको इंपोर्ट करते हैं, तो काफ़ी हद तक अब ये डिपेंडेंसी हमारे दूसरे कंट्रीज़ पर निर्भर नहीं रहने वाली है। हैवीश्योर काफ़ी तक इन चीज़ों को कम कर देगा भविष्य में।
हेपेटाइटिस ए के बारे में बात करें तो एक वायरल डिजीज़ है, वायरल डिजीज़ है और वायरल इन्फेक्शन है। जनरली आपको आपके लीवर को ये प्रभावित करता है। इसमें आपको अगर देखो तो ये जो कंटामिनेशन होता है वो फूड और वाटर के थ्रू होता है और या तो फिर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है उसके कांटेक्ट में आने से होता है। तो ये तीन तरीके हैं जिसके माध्यम से आपको हेपेटाइटिस ए जो बीमारी है वो आपके शरीर में प्रवेश करती है। अगर हम देखें तो ज़्यादातर हेपेटाइटिस ए जो लो और मिडिल इनकम वाले कंट्रीज़ है वहाँ पर ये बीमारियाँ ज़्यादा देखने को मिलती है और ख़ासतौर से कंटामिनेटेड फूड और वाटर जो है यहाँ पर आपको लोग ज़्यादा मिल जाएंगे जो इनका सेवन करते हुए दिखेंगे। सिम्टम्स अगर देखो तो नॉर्मल जो जॉन्डिस टाइप के सिम्टम्स होते हैं, जैसे फीवर है, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट है, यूरिन और जॉन्डिस, इस तरह की यूरिन जो होगा वो येलोइश हो जाता है। कुछ बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन जैसे केमिकल कंपाउंड्स होते हैं, जो केमिकल सब्सटेंस होते हैं, जो पॉइजनस सब्सटेंस होते हैं, वो यूरिन में निकल रहे होते हैं, उसकी वजह से यूरिन जो होता है वो येलो कलर का हो जाता है। रोकने का तरीका यही है कि प्रॉपर साफ सफाई रखनी होगी, सैनिटेशन रखना होगा, इसके अलावा फूड वगैरह सेफ और सिक्योर रखना होगा और वैक्सीनेशन वगैरह को काफ़ी हद तक प्रमोट करना होगा। तो ये वही वैक्सीन है हैविश्योर जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, भारत द्वारा बनाई गई है। हेपेटाइटिस को लेकर बहुत सारे जागरूकता अभियान भी हैं हमारे देश में चलाए गए हैं, जहां अलग-अलग स्कीम्स के अंतर्गत हेपेटाइटिस को कवर किया गया है, जिससे देश में हेपेटाइटिस को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सके। एक तो national viral hepatitis control programme है जो चलाया गया है और इसका उद्देश्य यही है कि भारत में पब्लिक हेल्थ सेक्टर में 2030 तक इसको सफल बनाया जाए, इस तरह की हेपेटाइटिस बीमारी को ख़त्म करने की कोशिश की जाए काफ़ी हद तक। यूनिवर्सल IMMUNISATION प्रोग्राम के अंतर्गत भी भारत सरकार ने हेपेटाइटिस बी वैक्सीन वगैरह को भी कवर किया है। ओके, तो यहाँ पर निःशुल्क आपको ये वैक्सीन जो होते हैं वो दिए जाते हैं, फ्री वैक्सीनेशन सिस्टम का प्रावधान किया गया है। सो, ये रहा हैविश्योर, इसके बारे में इंपॉर्टेंट हो सकता है। इवन पीछे एक दो साल पहले ही हेपेटाइटिस ए पर क्वेश्चन UPSC ने प्रीलिम्स में भी पूछा है। हेपेटाइटिस ए थोड़ा कॉमन आपको मिलेगा, ज़्यादा कॉमन मिलेगा, क्योंकि ये फूड वगैरह के कंटामिनेशन से आपको मिल जाता है, फूड और वाटर के कंटामिनेशन से। तो ज़्यादातर बच्चों बच्चों में इस तरह के या विद्यार्थी जो हैं उनको भी होने की गुंजाइश हेपेटाइटिस की ज़्यादा होती है। अगले टॉपिक पे चलते हैं, एंटो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। ये क्वेश्चन सिर्फ प्रीलिम्स के लिए ही नहीं, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन वैसे भी 2022 के प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और सिर्फ 22 के प्रीलिम्स में नहीं, इसके पहले क्वेश्चन मेंस में भी आ चुका है और ये आगे भी आता रहेगा, कभी ड्रग रेजिस्टेंस के नाम से आगे चलकर या फिर एमडीआर के नाम पर या एक्सडीआर के नाम पर ये क्वेश्चन बार-बार आते रहते हैं। ठीक है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनका, उनका बॉडी के अंदर इफेक्ट होना बंद हो जाता है। वही दवाइयाँ जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मार रही होती हैं, आगे चलकर वही दवाइयाँ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए इफेक्टिव नहीं होती हैं, क्योंकि इन्हीं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में जिन्हें हम पैथोजन कह रहे हैं, पैथोजन यानी जो डिजीज़ कॉजिंग एजेंट होते हैं, उनको प्रभावी नहीं होती हैं। सो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को लेके कुछ सर्वे हुआ है और उस सर्वे के कुछ रिपोर्ट्स हैं जिन रिपोर्ट्स को पब्लिश किया गया। साफ साफ national centre for disease control NCDC का रिपोर्ट आया है। इन्होंने सीधा बोला है कि बहुत सारे ऐसे फाइंडिंग्स हैं, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिनको देखी जा रही हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का जो केसेस है देखा जा रहा है बड़ी मात्रा में। एनसीडीसी का सर्वे है कि 55 परसेंट पेशेंट जो होते हैं 55 परसेंट वो एंटीबायोटिक्स जो हैं ले रहे हैं विदाउट किसी के प्रिस्क्रिप्शन से। सीधा कोई भी डाउट होता है, कुछ होता है तो एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं, है ना, किसी बीमारी को रोकने के लिए। सिर्फ 45 परसेंट ही लोग हैं जो कि किसी ट्रीटमेंट के लिए लिए लेते हैं, ना कि किसी संभावना में। यहाँ पर एक डाउट्स और चीज़ें होती हैं प्रोफाइलेटिक्स में कि हो सकता है मुझे बीमारी हो, बच जाऊँ मैं, इसके लिए पहले वो एंटीबायोटिक्स लेना शुरू कर देते हैं और उनकी तादाद ज़्यादा है। देखो भारत में ज़्यादा है, लगभग 55 परसेंट के आसपास ऐसे लोग मेडिसिन को ले जाते हैं। Six percent of patient were prescribed antibiotics after confirming the specific bacteria causing their illness. तो ये है एक्चुअल में जो एंटीबायोटिक्स का सेवन जो ज़रूरी है और जो डेफिनेट थेरेपी के लिए लिया जाता है। बाकी डेफिनेट थेरेपी के लिए यहाँ पर वैक्सीन नहीं लिए जाते हैं। 94 परसेंट जो होता है वो डेफिनेट थेरेपी के लिए नहीं लिया जाता है, क्लिनिकल असेसमेंट के आधार पर ले लेते हैं, ठीक है। और आजकल एक चीज़ और आई है, गूगल डॉक्टर के नाम से कई आर्टिकल्स हैं जो हिंदू न्यूज़पेपर में छपे हुए हैं। लोग बीमारियों को समझने के लिए गूगल का सहारा लेते हैं और उनको ये नहीं समझ में आता कई लोगों को कि एक ही तरह के सिम्टम कई बीमारियों में होते हैं और कई बार वो लोग गलत दवाइयाँ गूगल डॉक्टर की मदद से ले रहे होते हैं। तो गूगल डॉक्टर भी कई बार आर्टिकल्स रहा है न्यूज़पेपर में जो डिस्कशन में आता है और ये ज़रूरी भी है, आपको जानना भी होगा, ठीक है। So this is the various kind of factual data. फिलहाल ये दो फैक्ट्स हैं जिनको ध्यान रखिएगा जो कि ज़्यादा ज़रूरी है आपके पेपर में, और ये आपको ये बताते हैं कि किस कदर अगर देखा जाए तो भारत में एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का केस इतना बढ़ रहा है। इस पर और आगे बात करेंगे, काफ़ी चीज़ें बात करेंगे। सो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होता क्या है इस बारे में आपने पहले से देख लिया, ठीक है। जो दवाइयाँ होती हैं वो कारगर नहीं होती हैं, ठीक है। सो जो दवाइयाँ होती हैं वो कारगर नहीं होती हैं, ओके, वही दवाइयाँ जो पहले इफेक्टिव होती थी। एक ज़माना था जब पेनिसिलिन जैसी जो एंटीबायोटिक्स बनाए गए तो लोग लोगों को ये लगा यार अब बैक्टीरिया को ना हम जीत चुके हैं, बैक्टीरिया बैक्टीरिया हमारे लिए कुछ करने वाले हैं नहीं। लेकिन धीरे धीरे ऐसा हुआ कि वही पेनिसिलिन पेनिसिलिन जो बनाए गए एंटीबायोटिक जो एक कवक से बनाया गया, फंगी से बनाया गया, वो वही एंटीबायोटिक अब बाकी बैक्टीरियाज के लिए प्रभावी होना बंद हो चुका था जिनके लिए वो एक्चुअल में यूज़ किया जा रहा था, ठीक है। आगे चलकर बहुत सारे और भी एंटीबायोटिक्स बनाए गए, लेकिन ये कहीं ना कहीं बैक्टीरिया के अगेंस्ट में जो चीज़ ये हम कोशिश कर रहे थे कि अब दुनिया में बैक्टीरिया कभी किसी को प्रभावी नहीं करेंगे, वो चीज़ फिर दोबारा जाकर रिटर्न होकर आई है। वो भी कहीं ना कहीं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के फॉर्म में आप समझ सकते हैं। तो माइक्रोनिजम्स को एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स जो दिए जाते हैं उनमें रेजिस्टेंस आ जाता है इन्फेक्शंस के लिए। फैक्टर कॉजिंग एएमआर के बारे में बात करें तो एक्सेसिव और एक्सेसिव और इनअप्रोप्रिएट यूज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स जो होता है, ठीक है, वो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के पीछे कारण होता है। बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटी छोटी बातों पे आप दवाइयाँ ले लेते हैं, एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं, आ, सिर्फ डाउट होने पर ही भी अब दवाइयाँ लेना शुरू कर देते हैं, गूगल डॉक्टर जैसी चीज़ों का जो उपयोग कर रहे हैं दवाइयाँ ले लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपके शरीर में आ, इन माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का केस बना रही होती हैं। इसलिए दवाइयाँ बहुत कोशिश करना चाहिए कम से कम लें, नेचुरली कोशिश करें अगर चीज़ें ठीक हो जाए तो कितना अच्छा होगा, ताकि हमारे शरीर में इस तरह के माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का केस ना हो। क्योंकि माइक्रोबियल रेजिस्टेंस अगर हो गया और वो बीमारी होती है तो आप बताओ उस बीमारी से बचने की गुंजाइश है क्योंकि कोई दवा काम करने वाली है नहीं, तो बचना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इम्प्लीकेशंस हैं तो कॉम्प्लिकेट्स है, इनका ट्रीटमेंट जो है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि अगर बैक्टीरिया वगैरह का रेजिस्टेंस हो चुका है, उस तरह के माइक्रोनिजम्स का रेजिस्टेंस अगर हो चुका है इस तरह के एंटीबायोटिक्स वगैरह से, तो फिर उनको बचा पाना फिर पॉसिबल नहीं है। ये केस ज़्यादा खतरनाक हो जाता है जब देखा गया ट्यूबरकुलोसिस के केस में। जो जो दवाइयाँ लाई गई, पहले लेवल की दवाइयाँ लाई गई, उनमें रेजिस्टेंस हो गया, दूसरे लेवल की दवाइयाँ लाई गई, तीसरे लेवल की दवाइयाँ लाई गई, ये कब तक आप करेंगे? और कहीं ना कहीं इनका साइड इफेक्ट जितना ज़्यादा आप एडवांस और दूसरे लेवल की दवाइयाँ, तीसरे लेवल की दवाइयाँ आप चेंज कर रहे होते हैं, साइड इफेक्ट उतना ही ज़्यादा शरीर के अंदर हो रहा होता है। अब अगर हम एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का केस देखें तो बहुत सारे प्रोग्राम्स भी हैं जो चलाए गए हैं, ठीक है, हमारे देश के अंदर चलाए गए हैं और इस पर कोशिश की गई है कि इन चीज़ों को रोकने की कोशिश की जाए काफ़ी हद तक। इसके लिए measures taken to address the anti microbial resistance, national programme on A M R contaminant है, नेशनल एक्शन प्लान और ए एम आर चलाया गया है, एम आर सर्वेलेंस और रिसर्च नेटवर्क है जो brought brought in India, M R research international collaboration है जो किया गया है, antibiotic stewardship programme and regulation on the fixed dose combination, इस पर भी बात करेंगे क्योंकि फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन भी एक अच्छा टॉपिक है, आगे के डिस्कशन में बात करने वाले हैं। फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन भी UPSC के मेंस में पीछे पूछा जा चुका है। ग्लोबल लेवल पे भी कुछ बॉडीज़ हैं जो काम कर रहे हैं, खासतौर से GLASS, G L A double S. यहाँ पर दुनिया में एंटी माइक्रोबियल अवेयरनेस वीक जो है वो लॉन्च किया जाता है, मतलब एक वीक है, एक सप्ताह मनाया जाता है लोगों को जागरूकता पहुँचा फैलाने के लिए। Global anti microbial resistance use surveillance system GLASS और global point prevalence service survey methodology, ये सारी चीज़ें इंटरनेशनल लेवल पे भी लाई गई हैं, जहाँ पर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को लोगों तक पहुंचाना है, समझाना है, जागरूक बनाना है इस तरह के केसेस को लेकर। इसके अलावा आगे भविष्य में क्या क्या चीज़ें हैं, वे फॉरवर्ड अगर देखा जाए तो एक तो पब्लिक एजुकेशन कैंपेन है जो होना चाहिए, लोगों को इस बारे में जागरूक होना चाहिए। अब जैसे यही मेरी जो क्लासेस है, अगर ये वाली क्लिप्स अगर किसी के पास पहुंचती है तो समझता है इन चीज़ों को। रेगुलेशन और एंटीबायोटिक सेल्स, ठीक है, एंटीबायोटिक के सेल्स वगैरह पे कंट्रोल करो भाई, ऐसा नहीं कि धड़ल्ले से हर किसी को दे दो, प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन होनी चाहिए। जैसे आर एक्स वगैरह करके जो आ, सरकार अपने रेगुलेशन के अंदर रखती है, सिंबल देती है मेडिसिन, उस तरीके से। आ, कोशिश करनी है nation wide surveillance to track resistance, bacteria के रेजिस्टेंस को हमेशा चेक करना चाहिए किस हिसाब से हो रहा है। और फास्ट थेरेपी वगैरह की तरफ जोर दिया जा रहा है कि एक नई थेरेपी है जहां बैक्टीरियोफाज का उपयोग किया जाए। आगे बात करेंगे हम फिक्स डोज कॉम्बिनेशन और फास्ट थेरेपी के बारे में भी। एक बैक्टीरिया वायरस होता है जिसको हम बैक्टीरियोफाज कहते हैं, जिसका उपयोग किया जाता है डिफरेंट तरह के बैक्टीरियल ट्रीट बैक्टीरिया को किल करने के लिए, और यहाँ पर इस तरह का एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस वगैरह केस नहीं होता है। फास्ट थेरेपी वैसे भी समय के साथ साथ आगे आने वाले समयों के लिए that is a most important topic for your coming year examination. हम लोग ठीक से बात करेंगे फास्ट थेरेपी पर।
बात करते हैं फास्ट थेरेपी के बारे में। देखो फास्ट जो है एक तरह का, इसे बैक्टीरियोफाज कहते हैं एक्चुअल में, और बैक्टीरियोफाज से कभी कंफ्यूज मत करना आपकी ये कोई बैक्टीरिया, ये एक्चुअल में वायरस है जो बैक्टीरिया को एज अ फूड की तरह खाता है या कह लो बैक्टीरिया को मारता है। ओके, और ये बैक्टीरियोफाज के बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं, यहाँ तक कि ओरिजिन ऑफ लाइफ के समय भी इसको बिगनिंग में माना जाता है कि ये शुरुआत में आए होंगे, क्योंकि अच्छे खासे टेम्परेचर तक भी बैक्टीरियोफाज जो होता है वो सर्वाइव कर सकता है। इसके अलावा बैक्टीरियोफाज के बारे में कुछ और भी चीज़ें हैं जो माना जाता है बैक्टीरियोफाज के बारे में, जैसे कि <clears throat> ओके, बैक्टीरियोफाज वगैरह ट्वाडी हार्ले करके कुछ वैज्ञानिक हैं, दो लोग हैं जिन्होंने इसके इसकी खोज की थी काफ़ी पहले, करीब सैकड़ों साल पहले इसकी खोज हुई थी। और ऐसा कहते हैं गंगा के पानी में भी बैक्टीरियोफाज प्रचुर मात्रा में होता है। इसी वजह से गंगा के पानी में, वैसे तो कई रीजंस होते हैं गंगा के पानी में कंटामिनेशन ना होने के पीछे, कुछ सल्फर एलिमेंट्स के बारे में भी कहा जाता है और इसके अलावा बैक्टीरियोफाज की मौजूदगी भी कही जाती है। जैसे गंगा के पानी में जब कोई अशुद्धि या कोई इम्प्योरिटीज़ आती है, कोई ऑर्गेनिक वेस्ट आता है, तो ये ऑर्गेनिक वेस्ट को सड़ाने के लिए बैक्टीरियाज वहाँ पर ग्रो करते हैं, लेकिन उन बैक्टीरिया को खा जाता है, तो काफ़ी हद तक जो पानी है वो सड़ने नहीं पाता है, ऐसा भी लोगों का मानना है। तो बैक्टीरियोफाज के बहुत सारे है ना एप्लीकेशंस हैं, बहुत सारे यूजेस हैं। तो ओरिजिन ऑफ लाइफ से भी जुड़ा है इसका कंसेप्ट कि ज़िंदगी दुनिया में सबसे पहले आने वाला हो सकता है बैक्टीरियोफाज ही रहा हो, क्योंकि बैक्टीरियोफाज में ऐसे फीचर्स हैं, इवन बैक्टीरियोफाज में ऐसे भी फीचर्स हैं जो कि कुछ प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट दोनों के फीचर आते हैं, यानी इनमें कुछ सिमिलैरिटी भी है जो प्रोकैरियोट्स यूकैरियोट दोनों की तरह के सेल्स के होते हैं। ठीक है, कुछ टेम्परेचर वगैरह भी सेंसिटिविटी वगैरह पाई जाती है, काफ़ी चीज़ें हैं इनके बारे में। ठीक है, एक ऑर्गेनिज्म और इसको आर्की बैक्टीरिया कहते हैं। आर्की बैक्टीरिया फिलहाल यहाँ बात करने की ज़रूरत नहीं है, वो ओरिजिन ऑफ लाइफ में पहला माना जाता है क्योंकि वो हज़ार हज़ार डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे भी रह सकता है। ठीक है, बैक्टीरियोफाज आर्कियो बैक्टीरिया दोनों अलग होते हैं, पर बैक्टीरियोफाज को भी लेके काफ़ी क्वेश्चंस बोले जाते हैं, हो सकता है ये पायनियर रहे हों। वैसे एक्चुअल में तो पायनियर के केस में बात करें तो प्रियॉन्स के बारे में बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे बहुत सारे कंफ्यूजन हो सकते हैं, कभी आर्की बैक्टीरिया को लेकर, कभी प्रियॉन को लेकर, कभी बैक्टीरियोफाज को लेकर, तो हम चीज़ों को किनारे करते हैं, सिर्फ बैक्टीरियोफाज को लेकर बात करते हैं। तो बैक्टीरियोफाज का एक तो ये इंपॉर्टेंस याद रखना कि ये एक ऐसा वायरस है जो बैक्टीरिया इसका फूड है और बैक्टीरिया को खाता है, बैक्टीरिया को मारता है, पहली चीज़। और दूसरा बैक्टीरियोफाज ऐसा कहते हैं गंगा के पानी वगैरह में भी है, तो ये उसके पानी को दूषित नहीं होने देता है। ये दो चीज़ें यहाँ के लिए आप सुनो, अभी आगे इससे ज़्यादा कोई ज़रूरत है नहीं अभी के लिए। ठीक है, सो फास्ट थेरेपी कैसे होती है, क्या चीज़ होती है, इस बारे में हम बात करेंगे। लेकिन हाँ, ये चीज़ थेरेपी होने से अभी मैंने आपको बोला कि जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का केस बनता है, ठीक है, जो दवाइयाँ लेकर धीरे धीरे शरीर बैक्टीरिया वगैरह जो होते हैं उनके खिलाफ प्रभाव डालना बंद कर देते हैं, उन केमिकल्स या दवाइयों के खिलाफ, तो यहाँ पर उसका इफेक्ट नहीं होगा, मतलब एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस वगैरह नहीं होने वाला, इस तरह की चीज़ें हैं। सो यूनिवर्सिटी ऑफ एक्सिटर, इन्होंने एक रिसर्च किया है, उन्होंने साफ साफ बोला है कि अगर हम बैक्टीरिया किलिंग वायरस यानी बैक्टीरियोफाज का यूज़ करें, जिसको हम फाज कहते हैं, फाज थेरेपी, बैक्टीरियोफाज थेरेपी, या आप उसको शॉर्ट में लास्ट चार अल्फ़ाबेट को यूज़ कर लीजिए, फाज थेरेपी के नाम से जानते हैं। तो ये एक अल्टरनेटिव ऑप्शन है कहीं ना कहीं एंटीबायोटिक्स का, ठीक है। तो एंटीबायोटिक्स को आपको प्रयोग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर हम एक्चुअल में बैक्टीरियोफाज को यूज़ करेंगे। अब बैक्टीरियोफाज इस तरह के वायरस होते हैं जो स्पेसिफिक बैक्टीरिया को किल करते हैं, जो कि एक तरह से एंटीबायोटिक्स के अल्टरनेटिव के रूप में देखे जा सकते हैं। इस मेथड का सबसे ज़्यादा टारगेट ये है कि क्योंकि जो बैक्टीरियोफाज होते हैं वो कई तरह के होते हैं और उनके जो बैक्टीरिया होते हैं इन्फेक्ट करने वाले वो भी कई तरह के होते हैं, इसलिए हम अलग अलग तरह के बैक्टीरियोफाज का यूज़ कर सकते हैं अलग अलग तरह के बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करने के लिए। तो अलग अलग तरह के बैक्टीरिया इन्फेक्शन जो होते हैं उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरीके से हम कहीं ना कहीं जो आ, जो हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं, एंटी माइक्रो माइक्रोबियल जो रेजिस्टेंस का केस हो रहा है वो नहीं होगा, जो मैंने आपको पीछे के लेक्चर्स में अभी बताए हुए हैं। फाइन, इसीलिए कोशिश मैंने कि इन चीज़ों को एक ऑर्डर में लेके चला जाए ताकि पीछे का जो टॉपिक होगा वो आगे आने वाले टॉपिक को सपोर्ट करेगा। आगे चलते हैं। फास्ट थेरेपी के केस में अगर हम बात करें तो क्या क्या है advantage of phage therapy. Highly specific action देखा जाए तो स्पेसिफिक बैक्टीरिया के खिलाफ होता है, ये चीज़ यहाँ पे अच्छा है। यहाँ पर रेजिस्टेंस का केस नहीं होने वाला, बैक्टीरिया रेजिस्टेंस का केस, और इसके साइड इफेक्ट भी बहुत कम होते हैं। तो ये इसके एडवांटेजेस हैं जो फास्ट थेरेपी के हैं। बैक्टीरियोफाजेस के बारे में एक ऐसा वायरस है जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है और होस्ट के शरीर में जाकर ये रेप्लिकेट करता है, अपनी संख्या बढ़ाता है। इस तरह की चीज़ों को हम फास्ट थेरेपी के नाम से जानते हैं। इनका वाइड रेंज ऑफ एप्लीकेशंस हो सकता है। तो आर डी हाल मैंने बोला था सैकड़ों साल पहले इन लोगों ने ही बैक्टीरियोफाज की खोज की थी, बैक्टीरियोफाज के बारे में बताया था, इसकी मौजूदगी के बारे में। तो शॉर्ट में हम लोग ट्वाट डी हाले बोलते हैं, लेकिन ये दो लोग हैं, ट्वाट और डी हाले, आज से लगभग सौ साल पहले, ठीक है, इस इन, इस, इस तरह के माइक्रोऑर्गेनिजम्स की खोज की गई थी। तो ये आपके बैक्टीरियोफाज के बारे में जो चीज़ें मुझे बतानी थी मैंने यहाँ पे बताया है। अगले टॉपिक पे चलते हैं। India is on the verge of eliminating kala-azar. तो ठीक है, डब्ल्यू एच ओ का रिपोर्ट भी है और बांग्लादेश वगैरह के भी बड़े अच्छे रिपोर्ट आए हैं कि अब भारत जो है लीशमानिया डोनोवाई एक प्रोटोजोअन्स है, उस वो जो कालाजार नामक बीमारी जो कॉज करता है, ब्लैक फीवर या काला ज्वर के नाम से भी गांव में जानते हैं, तो उसका एक अच्छा रिपोर्ट आ रहा है। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्या रिपोर्ट है डब्ल्यू एच ओ का भारत के संदर्भ में। तो इंडिया इज ऑन वर्ज, तो India is on verge of eliminating visceral leishmaniasis, ठीक है, visceral leishmaniasis commonly known as kala-azar, significant decline in reported cases and death. तो ये आपको रिपोर्ट है जो भारत के केस में पब्लिश हुआ है, अच्छा रिपोर्ट है और ये काफ़ी हद तक देखो तो डब्ल्यू एच ओ ने काफ़ी खुशी भी जाहिर की है किस तरह से जो सस्टेनेबल प्रोग्रेस हुए हैं राष्ट्रों में, काफ़ी काबिल तारीफ़ है। यहाँ पर बांग्लादेश एक पहला ऐसा कंट्री है जो डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से eliminating kala-azar as a public health problem इन्होंने लाया है। इसके अलावा भारत में भी चीज़ें काफ़ी इंस्पिरेशन और मोटिवेशन मोटिवेटेड है कि भारत ने भी इस तरह के एफर्ट्स को काफ़ी बड़े लेवल पर लिया है, सीरियस लिया है और कालाजार नामक बीमारी को दूर करने के लिए प्रणबद्ध है। ठीक है, कालाजार के बारे में बात करें तो विसरल लीशमैनियासिस एक बीमारी है जो कालाजार जिसे आप कहते हैं, लीशमैनियासिस भी कह सकते हैं। प्रोटोजोआ नामक ग्रुप के सदस्य होते हैं, उनसे कॉज होता है और उसका जीनस जो है वो लीशमानिया है। और देखा जाए उसका पूरा जीव का नाम अगर पैरासाइट का नाम बोलें तो लीशमानिया डोनोवनाई है, डोनोवनाई है जो पैरासाइट्स है और ये पैरासिटिक ऑर्गेनिजम्स है जो भारत में बीमारियां कॉज करता है। और जो मॉस्किटोज का कैरियर होता है उसका नाम है सैंड फ्लाई। यही आपके ब्लड में से लेकर दूसरे के बॉडी के अंदर ट्रांसफ़र करता है। सैंड फ्लाई का अगर हम नाम देखें साइंटिफिक नेम तो फ्लीबोटोमस एजेंटाइप्स है, पर साइंटिफिक नाम पे जानने की ज़रूरत नहीं है। इनसे जो सिम्टम्स होते हैं कालाजार में, fever, weight loss, enlargement of spleen और लिवर की स्वेलिंग वगैरह हो जाती है काफ़ी। और ये आपको बताऊं तो काफ़ी फैटल भी है, इसमें लोगों की मृत्यु तक हो सकती है। तो ये आपका रिपोर्ट है जो कालाजार को लेकर आया है और बांग्लादेश और भारत के साथ एक अच्छे रिजल्ट्स हैं जो डब्ल्यू एच ओ बोल रहा है। तो अच्छी चीज़ है ये जो रिपोर्ट्स आ रहे हैं, इट्स गुड। अब यहाँ पे केस क्या है, यहाँ पर अगर आप केस की बात करें तो 2023 में बोला गया भारत में लगभग 530 ऐसे केस है, 530 केसेस है और जो इस बीमारी के देखेगा और चार डेथ हुए हैं जो कि कालाजार से हुए हैं। इन कंपेरिजन टू अगर पिछले साल कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पर इन्फेक्शन और डेथ जो है वो कम हुआ है। इसके ट्रीटमेंट्स के लिए कुछ दवाइयाँ हैं जैसे लाइपोसोमल एम्फोथेरेसिन बी इंजेक्शन दिया जाता है और अगर पोस्ट कालाजार डर्मल लीशमैनियासिस हो चुका है तो उस केसेस में 12 weeks of oral miltefosine medicine का यूज़ करना होता है। ये फिलहाल एक मेडिकल थेरेपी हो गई, तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा यहाँ दवाइयों वाइयों के नाम तो पूछना नहीं है UPSC में, क्योंकि कोई मेडिकल का एग्ज़ाम तो हम दे नहीं रहे, ठीक है, एमबीबीएस या कोई बीएमएस का एग्ज़ाम्स। तो ये थोड़ा सा कुछ दवाइयाँ हैं जो लास्ट टाइम मैंने लिख दी हैं थोड़ा आपको समझने के लिए, बाकी इससे ज़्यादा यहाँ कोई ज़रूरत है नहीं। एलिमिनेशंस के तरीके क्या हैं? तो एलिमिनेशंस के तरीके में अब यही है, घर में मच्छरों को मत पनपने दीजिए, सैंड फ्लाई वगैरह इफेक्टिव स्प्रेइंग करते रहिए, जैसे इनकी जो ब्रीडिंग वगैरह होती है, जो सैंड फ्लाई की ब्रीडिंग होती है वो ना होने पाए, उनके नंबर्स ना बढ़ने पाए। दूसरा ये है कि जो वॉल वगैरह में जहाँ ये अपने अंडे वंडे या बच्चे बच्चे दे रहे हैं उन जगहों पर वो ना हो, वॉल की प्लास्टरिंग करिए, वहाँ कोई होल वगैरह मत रखिए, तो ज़रा soil for wall plastering use कीजिए। और ट्रीटमेंट कंप्लाइंस भी है, जैसे कि बहुत सारे ऐसे पी के डी एल ट्रीटमेंट है, पोस्ट कालाजार जो डर्मल लीशमैनियासिस हो रहा है उसके ट्रीटमेंट वगैरह को ट्रीटमेंट का मतलब कम्प्लीशंस हैं, है ना। जैसे आशा वगैरह करके जो भारत सरकार ने कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स लाए हैं तो उसके द्वारा इस बीमारी को दूर करने की कोशिश की जाती है। आशा है क्या, थोड़ा मैं आपको एक लाइन में बताता हूँ। फिलहाल आशा काफ़ी पुरानी चीज़ है। आशा का पूरा नाम है accredited social health activist network. ASHA एक कम्युनिटी हेल्थ वर्कर एम्प्लाइड है ना, इसके अंदर आते हैं।
और जो प्रोजेक्ट है वो ministry of health and family welfare का है। इंडिया के जो, इंडिया का जो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन है ना, उसके अंतर्गत आशा वर्कर को अपॉइंट किया जाता है। और इस मिशन का पूरा काम यही होता है। फिलहाल इसकी शुरुआत 2005 में की गई थी और पूरी तरह से जो प्रोग्राम भारत सरकार लाता है, ठीक है, जो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन वगैरह, उसके अंतर्गत अगर देखा जाए तो 2012 तक जो रूरल एरियाज़ में डिफरेंट तरह की बीमारियाँ और इस तरह की चीज़ों को दूर करने का काम आशा वर्कर के द्वारा किया जाएगा, ऐसी बात हुई थी। तो वही कह रहे हैं कि आशा वगैरह के द्वारा भी मतलब इस तरह के एक्रीडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट होंगे जो हर जगह जा जाकर इस तरह की चीज़ों के बारे में बताएंगे कि किस तरह के प्रिकॉशनरी मेजरमेंट हमें लेने चाहिए और अगर किसी तरह के कोई सिम्टम्स आते हैं तो उनकी टेस्टिंग कराकर उनका उपचार जितना जल्दी से जल्दी हो सकता है करना चाहिए, जिससे जान माल की सुरक्षा की जा सके। माल की तो नहीं है, फिलहाल यहाँ जान की ही सुरक्षा है जो कि की जा सके। तो आशा थोड़ा ध्यान रखना, पर आज के संदर्भ में आशा का इंपॉर्टेंस बहुत कम हो गया है, ठीक है, लेकिन ये ये चीज़ें जो होती हैं वो पूरा का पूरा मैनेज की जाती हैं आशा वर्कर के द्वारा। फिक्स डोज कॉम्बिनेशन जिसके बारे में बात कर रहा था, इसमें UPSC ने आपके पेपर में क्वेश्चंस मेंस में भी पूछा है और it's a very important question for your prelims examination है ना। मेंस में क्वेश्चन पूछा जा चुका है काफ़ी पहले, करीब दो हज़ार अगर मैं बोलूँ तो शायद तेरह चौदह के आसपास ये क्वेश्चन पूछा गया है, बारह तेरह के आसपास शायद है ना, क्वेश्चन मेंस में पूछा गया है। फिक्स डोज कॉम्बिनेशन में एक्चुअल में होता क्या है, जब हम कोई दवाइयाँ लेते हैं ना तो उनके ना कई दवाइयों के कॉम्बिनेशंस करके एक डोज बना दिया जाता है और वो दवाइयों का हम सेवन करते हैं। उसके बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं, बहुत सारे नुकसान भी होते हैं। ये क्वेश्चन वैसे मेंस में भी पूछा जा चुका है, लेकिन पीटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट। जैसे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस पे क्वेश्चन मेंस में पूछा जा चुका था, अभी मैंने देखा 2022 के पीटी में पूछा गया है और भाई आठ दस साल पहले मेंस में भी पूछा गया था। तो ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो एवरग्रीन टॉपिक और हमेशा ही हमेशा न्यूज़ में रहते हैं। तो फिक्स डोज कॉम्बिनेशन जो ड्रग्स हैं वो क्या हैं, आइए उस पर बात करते हैं। लेकिन एक आइडिया आपको दे दिया कि यहाँ पर एक से अधिक सॉल्ट के अलग अलग जो कॉम्बिनेशन ऑफ दवाइयाँ होते हैं उनको मिलाकर एक ही ड्रग्स बना देते हैं, ठीक है, जैसे जैसे ट्रीटमेंट कर पाना आसान होता है, इससे कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं। आइए इस पर हम सारी चीज़ें बात करेंगे और कुछ ऐसी दवाइयाँ वगैरह जिनका एग्जाम्पल मैं, मैं आपको दूंगा फिक्स डोज कॉम्बिनेशन को और बेहतरीन तरीके से समझाने के लिए। Central government has ban the fourteen FDC medicine, ठीक है, तो चौदह FDC medicine fix dose combination medicine को बैन किया गया था पहले, लेकिन अभी हाल ही में रिपोर्ट आई कि चार ऐसे सॉरी पांच ऐसे फिक्स डोज कॉम्बिनेशन मेडिसिन हैं जिसका सेल्फ फिर से अप्रूवल अप्रूवल जो है इन्होंने दे दिया है, ठीक है। Central drug standard control organisation C D S C O ने इसका अप्रूवल दे दिया है जो कि पहले बैन हुआ था। तो पहले बैन वाला मैंने डेटा दिया, उसके बाद उनमें से कितने अप्रूवल नए मिल गए हैं पांच वाले, ये मैंने आपको ये दे दिया, ठीक है। अब देखो अगर हम फिक्स डोज कॉम्बिनेशन के बारे में बात करें तो इसमें होता क्या है, आ, दो या दो से अधिक, मैंने वही बोला था, दो या दो से अधिक एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स होते हैं। वो मेन सॉल्ट जो किसी मेडिसिन में यूज़ किए जाते हैं उनकी संख्या यहाँ दो या दो से ज़्यादा होती है। उसका एक प्रपोर्शनेट है जो यहाँ पर यूज़ में लाया जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अगर हम इशू देखें, concern have been raised globally regarding the nationality, nationality and utility of the FDCs, prompting regularly action the several countries. तो यहाँ पर काफ़ी कंट्रीज़ में इस तरह के एक्शंस हैं जो इनके एडवांटेजेस हैं। फिलहाल इनके एडवांटेजेस ये हैं कि एक से ज़्यादा कॉम्बिनेशन की दवाइयाँ आपको एक ही दवा के अंदर मिल जाती हैं, तो आपको कई दवाइयाँ खानी नहीं पड़ती हैं। लेकिन इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट हैं जिसको लेकर पूरे कंट्रीज़ में इसके बारे में देखा गया और जागरूकता भी फैली है। और अगर इतना जागरूकता नहीं होती तो ऐसे 10 साल पहले क्वेश्चन मेंस में नहीं होता और हर साल ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस के पार्ट में भी नहीं आ रहा होता और मैं आपको हर साल नहीं पढ़ा रहा होता। ये टॉपिक आपको फिक्स डोज कॉम्बिनेशन में कई साल से लगातार पढ़ा रहा हूँ। चीज़ों को कंसेप्चुअली समझने की कोशिश करना। फिक्स डोज कॉम्बिनेशन के एग्जाम्पल्स में अगर आप देखें तो कुछ सिरप है, फेंसिडल एंड कॉरेक्स है, जो आपको इस फॉर्म में मिल जाएंगे, जहाँ सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, खिचखिच, बहुत सारी बीमारियों के खिलाफ यूज़ किया जाता है। इसके अलावा विक्स एक्शन 500 जो है, विक्स एक्शन 500 भी बड़ा कॉमन है, विक्स एक्शन 5, ये सारी की सारी जो चीज़ें होती हैं they all are the example of fix dose combination जो दवाइयाँ मार्केट में अवेलेबल हैं। ओके, ये दवाइयाँ मार्केट में जो है वो अवेलेबल है। और भी चीज़ें आपको बताता हूँ, फिक्स डोज इसके एडवांटेजेस भी हैं और इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं। अगर हम एडवांटेज की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं fix dose combination reduce the burden of tracking the multiple meditations and instructions. ठीक है, क्योंकि अब अगर आप मान लो चार दवाइयाँ डॉक्टर देता तो आपको डॉक्टर बड़ी दवाइयाँ लिखता है, है ना, ये भी एक प्रॉब्लम है। और, और अगर डॉक्टर एक ही दवा दे दे इसमें सारी चीज़ों का मिक्सचर हो तो यहाँ पर आपको अच्छा लगता है। तो एक तरह से ये हो गया कि हाँ बर्डन कम हो गया कि डिफरेंट तरह के, और क्योंकि हर दवाइयों के साथ कुछ है, कुछ खाने के पहले खाइए, खाने के बाद खाइए, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो मल्टीपल मेडिटेशन इंस्ट्रक्शंस थे वो चीज़ें कम हो गई हैं, ख़त्म हो गई हैं। कॉस्ट इफेक्टिवनेस है, चार दवाइयों को लेकर अलग प्राइस अलग देना होता था, अब एक ही दवा के अंदर सारी चीज़ें मिल रही हैं तो ओवरऑल थोड़ा सा सस्ता भी पड़ जाता है और मोर इकोनॉमिकल हो गया। लेकिन अगर डिसएडवांटेज देखें तो यहाँ बहुत सारी गलतियाँ हैं, बहुत सारी कमियाँ हैं। पहला यह है कि आइडेंटिफाइंग द एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, ठीक है, एक्चुअल में कौन सा इंग्रेडिएंट कितना चाहिए इस बारे में आइडेंटिफाई इन दवाइयों की मदद से नहीं हो पाता। हो सकता है आपके शरीर में कोई एक सॉल्ट की आवश्यकता कम हो लेकिन यहाँ पर सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा हो, तो आपके पास ऑप्शंस नहीं है, पहली चीज़। दूसरा लैक ऑफ कस्टमाइजेशन, क्योंकि यहाँ पर कस्टमाइज नहीं कर सकते हैं कि खाने के पहले, खाने के बाद किस मात्रा में कितनी दवा कितनी चाहिए, जो डोज बनकर तैयार है आपको वही लेना होगा। तीसरा रिस्क ऑफ इनअप्रोप्रिएट कॉम्बिनेशन, ये दोनों चीज़ें कहीं ना कहीं तीसरे वाले पार्ट को कॉम्प्लीमेंट्री ही हैं। इन तीनों चीज़ों को जोड़िए, आप तीनों चीज़ें एक ही बात कहती हैं जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था। फिक्स डोज कॉम्बिनेशन में इस तरह की दिक्कत आती है। <clears throat> आगे चलिए, अगले टॉपिक पे बात करते हैं वेस्ट नील वायरस के बारे में। वेस्ट नील वायरस के बारे में बात करें तो ये भी करंट अफेयर्स में चर्चा का विषय रहा है और ये भी कई साल से लगातार न्यूज़ में रहता है वेस्ट नील वायरस। तो हर साल करंट अफेयर्स से वेस्ट नील वायरस आपको डिस्कस किया जाता है। मैं आपको इस प्लेटफॉर्म में हमेशा ही डिस्कस करता हूँ। मॉस्किटो द्वारा जनित बीमारी होती है और ये एक वायरल बीमारी है जहाँ पे जो वायरस होते हैं उनमें जो आरएनए होता है न्यूक्लिक एसिड वो सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। सो कोविड में भी हम लोगों ने आरएनए वायरस सुना था, तो ये वेस्ट नील वायरस भी वायरल डिजीज होती है और इसमें भी जो न्यूक्लिक एसिड होता है वो सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। ये वायरस जिस ग्रुप में आता है उसका नाम होता है फ्लैवी वायरस ग्रुप में आता है।
ओके, इसके बारे में बताऊं तो इसे एक्चुअल में सेंट लुइस इंसेफेलाइटिस या जापानीज इंसेफेलाइटिस या येलो फीवर, इस ग्रुप के अंदर जो वायरस आते हैं वो इस तरह की बीमारियां कॉज करते हैं। फिलहाल मुझे यहाँ पर वेस्ट नील वायरस के बारे में ही जानना है, ठीक है। तो ये जो वायरस होता है फ्लेवी वायरस ग्रुप में बहुत सारी बीमारियां कॉज करता है जो आपके सामने है। आ, ऐसा कौन सा मॉस्किटो होता है जो वेस्ट नील वायरस को कैरी करता है? तो आंसर है क्यूलेक्स जो मॉस्किटो होता है वो इस बीमारी को कैरी करता है। इसका मेन वेक्टर होता है जिसके द्वारा बीमारी जो होती है वो ट्रांसमिट होती है और ये इन्फेक्टेड मॉस्किटो से ही होकर ट्रांसमिट होती है, वही जो क्यूलेक्स लिखा हुआ है। और ह्यूमंस और एनिमल्स के अंदर ये चीज़ें काट कर उनके अंदर डाल दी जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा ये बर्ड्स वगैरह के अंदर भी इनके वायरस के इफेक्ट जो है तो वो देखे गए हैं, ठीक है। आ, सबसे पहली बार अगर वेस्ट नील वायरस के बारे में बात करें तो वेस्ट नील डिस्ट्रिक्ट है जो कि युगांडा में आता है 1937, वहीं पर देखा गया एक महिला के अंतर्गत, उसीलिए इस बीमारी का नाम वेस्ट नील वायरस के नाम से देखा गया क्योंकि इसकी पहली ओरिजिन वहीं पर पाई गई, ठीक है। तो वेस्ट नील कहने के पीछे ऑफकोर्स उस जगह का ही जगह का नाम है जो यहाँ पर आपको दिख रहा है, वेस्ट नील वायरस। आगे बढ़ते हैं। आ, ये बीमारी आपको जनरली कहाँ कहाँ मिलेगी देखने में? तो अफ्रीका में मिलेगा, यूरोप में मिलेगा, मिडिल ईस्ट में मिलेगा, नॉर्थ अमेरिका में मिलेगा, वेस्ट एशिया में मिलेगा। ये ऐसी जगह जहाँ पर ये बीमारी जो है वो काफ़ी कॉमन है। ओके, ज़्यादातर जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं हमारे घर में, इसके अलावा जो बच्चे होते हैं या फिर जिनके अंदर इम्यूनिटी कम है, या मान लो कोई डायबिटिक है या कोई शुगर, मतलब शुगर कह रहा हूँ, ये बीपी वगैरह की समस्या, उनके लिए एक अच्छा मतलब उनको थोड़ा सा बचाने की ज़रूरत होती है। मॉस्किटो जो होता है वो आ, किसी बर्ड से इन्फेक्शन लेता है। असल में क्या होता है, बर्ड्स जो होते हैं इस बीमारी में देखा गया वो रिजर्वायर होते हैं, उनके अंदर ये वायरसेस जो होते हैं वो ग्रो कर रहे होते हैं। एडवर्स कंडीशन में वहीं पर वायरस सुरक्षित होते हैं। उन्हीं बर्ड्स की बॉडी से जब ब्लड सक किया जाता है तो लेकर फिर वो जानवरों के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। मॉस्किटोज जो होते हैं, ठीक है, mosquitoes become the infected when they feed on the infected birds, ठीक है, यहीं से कहानी शुरू होती है। और फिर ये कुछ दिन के अंदर वो वायरस पूरे मॉस्किटो की बॉडी के अंदर फैल जाते हैं। Virus eventually gets into the mosquitoes salivary glands, ठीक है, तो मॉस्किटो के जो सलेवरी ग्लैंड्स होते हैं उनमें जाकर वो पनपते हैं और उन्हीं के द्वारा ये ब्लड में ब्लड मील्स वगैरह जो होता है उन्हीं मॉस्किटो बाइट्स जब करते हैं तो उनके द्वारा ये ह्यूमन के शरीर के अंदर आ जाता है। ह्यूमन और बाकी एनिमल्स को भी ये बीमारी कॉज होती है। तो ये कैरियर हो गया क्यूलेक्स मॉस्किटो, याद रखना थोड़ा अच्छा क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। अगले टॉपिक पे बात करते हैं जापानीज इंसेफेलाइटिस को लेकर। और जापानीज इंसेफेलाइटिस में लेकर जेनवैक करके एक मेडिसिन है, जो वैक्सीन है जो भारत ने डेवलप किया, उससे बात करेंगे। और जापानीज इंसेफेलाइटिस को लेकर जो उपचार था उसके लिए हम लोग एक्चुअल में चाइनीज़ मेडिसिन का उपयोग करते थे, लेकिन जो जेनवैक करके जो हमने अपना बनाया है वो काफ़ी हद तक चाइनीज़ मेडिसिन से काफ़ी प्रभावी है, जिसको पहले ही डोज में अधिक से अधिक लेवल पर प्रभावी देखा गया है। तो आइए उस पर बात करेंगे जापानीज इंसेफेलाइटिस को लेकर क्या रिपोर्ट्स आए हैं। देखो ऐसा होता है कि आ, स्मॉल स्टडी जो है वो दो सौ छियासठ, टू सिक्सटी सिक्स चिल्ड्रन पर की गई है और ये देखा गया है कि दो डोज लेने के बाद, ठीक है, Japanese encephalitis vaccine S A fourteen fourteen two जो कि वैक्सीन चाइना से लिया गया, मैंने अभी आपको बोला था चाइना से काफ़ी बेटर रहा है। आ, उनके अंदर जो एंटीबॉडी आईजीजी है उसका निर्माण उतना नहीं हो रहा जितना होना चाहिए और ये इम्यूनोग्लोबुलिन जी एक तरह की एंटीबॉडी होती है जो हमें इन बीमारी से बचाने की कोशिश करती है। लेकिन यही आईजीजी वगैरह का जो निर्माण होता है, जब इंडियन वैक्सीन्स लिए गए, जेनवैक की जो मैं बात कर रहा हूँ, उसे काफ़ी हद तक बढ़ गया है। और यही मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ तो इनके एक दो तीन वैक्सीन जितना भी डोज लेते हैं, आपको इंडिया का तो एक ही डोज में काफ़ी हद तक प्रभावी देखा गया। और 98% केसेस में, है ना, नियरली 98% ऑफ वैक्सीनेटेड चिल्ड्रंस में है, है ना, उनमें आईजीजी एंटीबॉडी वगैरह जो था वो डेवलप ही नहीं हुआ, उनमें आईजीजी एंटीबॉडी डेवलप ही नहीं हुआ। जो एक एंटीबॉडी है इम्यूनोग्लोबुलिन करके एंटीबॉडी है, कुछ तो हमारे बॉडी में नेचुरल बनते हैं, कुछ यहाँ पर, यहाँ पर वैक्सीन्स के द्वारा उनका निर्माण प्रमोट किया गया, बनाकर बॉडी में इम्यूनिटी दाकर, इम्यूनिटी देकर इस तरह के वायरसेस वगैरह से शरीर को बचाने के लिए, ठीक है। और यही केस आपको देखा जाए तो इंडिया में ही नहीं, बाहर के कंट्रीज़ में भी, आउटसाइड इंडिया में भी ये केस देखने को मिला है, ठीक है। ये जो है वो काफ़ी हद तक देखा जाए तो इम्यूनोग्लोबुलिन जी वगैरह की जो समस्या शरीर के अंदर थी, है ना, उसको प्रमोट करने की कोशिश नहीं कर रहा है। वैक्सीनेशन हिस्ट्री की बात करें तो ठीक है, चाइनीज़ वैक्सीन की शुरुआत फिलहाल इसकी IMMUNISATION की 2006 से शुरू हो गई थी। इलेवन एंडेमिक ऐसे रीजन्स थे जहाँ पर बार बार बीमारियाँ हो रही थी, वहाँ पर यूज़ किया गया। भारत ने भी इसको यूनिवर्सल IMMUNISATION प्रोग्राम के अंदर डाला गया। एक सौ इक्यासी एंडेमिक डिस्ट्रिक्ट 2011 में घोषित किए गए। इनिशियली सिंगल डोज और later on the two dose, है ना, लेना पड़ता 2013 से इसके दो दो डोज हैं जो शुरू हो चुके हैं, पहले एक ही डोज था, ठीक है। सबसे ज़्यादा ये बीमारी जो प्रिवेल करती है वो इंडिया में अगर कहीं करती है तो गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में, और highest level of disease burden जो है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। काफ़ी बच्चों बच्चों की डेथ वेथ भी सुनने में आती है, काफ़ी पहले लेकर काफ़ी हो हल्ला भी हुआ था, ठीक है। गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में क्या क्या इशू था, तो वो बीमारी भी इंसेफेलाइटिस ही थी। इसमें ब्रेन फीवर काफ़ी तगड़ा होता, बच्चों को और बुजुर्गों को ये बीमारी काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है, बच्चों और बुजुर्गों को। काफ़ी डॉक्टर्स भी हैं बड़े पॉपुलर उन एरियाज़ में। आ, हम बात करते हैं इंडिया के वैक्सीन्स के बारे में जो जापानीज इंसेफेलाइटिस को लेकर डेवलप की गई, जिसका नाम है जेनवैक। जिसका नाम क्या है? जेनवैक। जेनवैक है क्या? चाइनीज़ वैक्सीन है, एक तरह से इनएक्टिवेटेड वैक्सीन जेनवैक, जो डेवलप हुआ है भारत बायोटेक लिमिटेड कंपनी द्वारा और जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के साथ मिलकर, पुणे के साथ मिलकर इस तरह के वैक्सीन का निर्माण कार्य कर रही है, ठीक है। वही जेनवैक है जो काफ़ी हद तक बता रहा था कि एक ही सिंगल डोज में इसका इफेक्ट होता है, काफ़ी अच्छे लेवल पर इसका प्रोटेक्शन जो होता है वो होता है।
ओके, बाकी ये मैं नहीं बता रहा कितने परसेंट से कितना ज़्यादा इफेक्टिव है, बट इतना बताऊंगा कि आ, इंडिया का वैक्सीन जो है पहले दूसरे डोज में जो दिया जा रहा है, आ, इससे कंपैरिजन में जो चाइनीज़ का है वो काफ़ी कम, आ, कम लेवल पर इफेक्टिव है। इस बारे में यहाँ पे बात करने की ज़रूरत नहीं है, थियोरेटिकली जान रख लो, याद रखो आप, परसेंटेज के रेफरेंस से बात करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप देखो तो इंडिया का इफेक्टिवनेस और चाइनीज़ का इफेक्टिवनेस आपको दिख रहा है पहले डोज और दूसरे डोज का। यहाँ पे भी ये ट्रायल जो है जेनवे का टू डोज के हिसाब से अगर देखा जाए तो the trial also showed the significant high level of neutralizing antibodies in childrens who receive two doses of Jenvac compare to two doses of Chinese vaccine. तो थोड़ा ध्यान रखना, जेनवेक करके एक अच्छा क्वेश्चन है जो आपके पेपर में बन सकता है, ठीक है। और अभी अगर देखा जाए तो जापानीज इंसेफेलाइटिस को लेकर तो चाइनीज़ जो मेडिकल कंपनीज हैं दे आर मोर डोमिनेटिंग, तो अब भविष्य के लिए जेनवेक जो है वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा। जापानीज इंसेफेलाइटिस के अगर हम बैकग्राउंड पे जाएं या किस तरह की बीमारी होती है, क्या होता है, तो ये बात करते हैं। ख़ास तौर से बच्चों और बुज़ुर्गों में मैंने आपको बोला ज़्यादा इफेक्टिव इफेक्ट कॉज करता है। Ministry of health and family welfare के अंदर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ली गई है कि भाई जापानीज इंसेफेलाइटिस एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम को ठीक किया जाए। पहला केस जो जापानीज इंसेफेलाइटिस का था वो एक्चुअल में 1955 में रिपोर्ट किया गया था भारत में, वेल्लोर तमिलनाडु में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको थोड़ी सी जाननी होंगी। ये बीमारी जो है वो वायरल डिजीज़ है। अगली बीमारी है जो कि नीफा वायरस को लेके चमगादड़ वगैरह से ये बीमारी काफ़ी पॉपुलर रही है कि वो किसी फ्रूट्स वगैरह को जाकर उसके सैप्स वैप्स में जाकर इस तरह के वायरस को डाल देते हैं। तो बात करेंगे नीफा वायरस क्या है और नीफा वायरस से जुड़ा भी क्वेश्चन आपके पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये एक मिनट फिर बता दूं, ये कई साल से मैं आपको बता रहा हूँ, ये टॉपिक भी अगर आप देखें तो it's not a current affairs है ना, ये हर साल ही करंट अफेयर्स है। और अभी देखते हैं आगे भी आने वाले सालों में नीफा वायरस आपको बताता हूँ कि नहीं बताता हूँ। तो it's not a this year current affairs, ये पिछले तीन चार सालों से नीफा वायरस बड़ा पॉपुलर है। इवन 2021 में जब कोविड का टाइम चल रहा था ना, तो इसका सेकंड आउटब्रेक भारत में भारत में लाया गया था, आ, लाया नहीं गया था, सॉरी, आइडेंटिफाई हुआ था केरला में। तो वहीं से इसकी न्यूज़ की शुरुआत होगी नीफा वायरस को लेकर, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बोला, दो तीन साल से ये न्यूज़ में हर साल बना है। Nipah virus re emerge in Kerala news आता, और दो फैटेलिटीज़ भी देखी देखी जाती हैं, दो मृत्यु मृत्यु भी देखे जाते हैं नीफा वायरस से।
नीफा वायरस का पहला ऑकरेंस जो है 2021 में देखा गया, इधर कोविड का केस चल रहा था, पैंडमिक, वहीं पर वहीं पर कोझिकोड एक जगह है, है ना, I don't know where is in Kerala, पर ये जगह है जहाँ पर कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के दौरान में इस बीमारी की बीमारी का पता चला। तो बीमारी मैंने अभी बोला कि 2021 से हर साल ये न्यूज़ में रहता है। अभी तक टचवुड ये बोल देता हूँ क्वेश्चन पेपर में नहीं है, लेकिन आगे आने वाले सालों के लिए this the important one. Nipah virus zoonotic virus है। जोनोटिक मतलब एनिमल से होकर ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। सो ट्रांसमिटेड फ्रॉम एनिमल से होकर फिर ये ह्यूमन को जाता है। कौन से वायरस है जो इस बीमारी को कॉज करता है? तो जिस फैमिली में वायरस आता है उसका नाम है पैरामिक्सोविरिडी फैमिली, और जीनस जो है वो हेनिपा वायरस है, इस जीनस के अंदर आ जाता है। और इस जीनस के अंदर आता है और वायरस का एक्चुअल नाम जो है वो हेंड्रा वायरस है, है ना। वायरस का एक्चुअल नाम जो है वो हेंड्रा वायरस है। ओके वन, तो एक्चुअल नाम जो है वो है हेंड्रा वायरस। इस बीमारी के बारे में अगर बताऊं तो सबसे पहले मलेशिया सिंगापुर में 1998 1999 में रिपोर्ट किया गया। वहाँ के कुछ विलेज हैं मलेशिया, सुंगाई, जहाँ पर सुंगाई नीफा, इस तरह की जगहों पे जहाँ पर सबसे पहले बीमारी डिटेक्ट की गई, और वही सुंगाई नीफा की वजह से उस जगह के हिसाब से मलेशिया का एक विलेज, ये वायरस जो है वो नीफा वायरस के नाम से, नीफा एक मलेशियन नाम है, मलेशिया से आया है जो मुझे लगता है, गॉट इट, क्योंकि देखो उस नाम में नीफा मिलता है। ट्रांसमिशन जो है वो फ्रूट बैट्स वगैरह है या फ्लाइंग फॉक्स है, मैंने आपको बोला। आ, ये खाने पीने की चीज़ों को कंटामिनेट करते हैं, इनके सलाइवा वगैरह में उसके वायरस होते हैं, और फिर उसके अलावा उसके बैट के यूरिन्स में, सलाइवा में, है ना, जो बर्थिंग फ्लूइड्स होता है, जो बच्चे बच्चे देते हैं उसके साथ जो फ्लूइड्स निकलता है, ठीक है, तो उन सब में इस वायरस का कंटामिनेशन होता है। और जहाँ पर ये जिस एनिमल, जिस पौधे वौधे के आसपास ये चीज़ें होती हैं, वो चीज़ें कंटामिनेट हो जाती हैं, और वो चीज़ें जब ह्यूमन के सेवन में आती हैं तो ह्यूमन उनसे इन्फेक्टेड हो जाता है। सिम्टम्स से बात करें तो पूरा इंसेफेलाइटिस जो है, है ना, जो हम लोग पीछे जपनीज इंसेफेलाइटिस की बात कर रहे थे, ब्रेन फीवर की बात कर रहे थे, उस तरह के सिम्टम्स यहाँ पर आते हैं पूरी तरह से। वही होता है जो आपने पीछे जपनीज इंसेफेलाइटिस में देखा, fever, headache, drowsiness, confusion, coma और पोटेंशियली डेथ तक हो सकता है। खासतौर से देखा जाए इसके बारे में तो कोई वैक्सीन डेवलप नहीं है, कोशिश इंटेंसिव सपोर्टिव केयर सिस्टम किया जाता है, या कह लो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है, जिस हिसाब से आपको सिम्टम्स आते हैं उस हिसाब से ट्रीटमेंट किए जाते हैं, क्योंकि इसके लिए अभी तक कोई सुचारू रूप से कोई इस तरह का मेडिसिन जो है वो डेवलप नहीं हुआ है। अगली बीमारी है जिसका नाम है मंकी पॉक्स। मंकी पॉक्स भी दो तीन सालों से न्यूज़ में रहा है और ये बीमारी भी बिल्कुल सबसे पहले मंकियों में ही आइडेंटिफाई की गई थी, इसीलिए इसको मंकी पॉक्स के नाम से जाना जाता है। फिलहाल ये रेयर इन्फेक्शन है। रिसेंट सर्च रिपोर्ट हुआ है मंकी वायरस, मंकी पॉक्स के बारे में। बहुत सारी कंट्रीज़ में इसका आउटब्रेक मिला है। एक तो साउथ ईस्ट एशिया और वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में ये बीमारी जनरली ज़्यादा डोमिनेटिंग दिखी है। मंकी पॉक्स नेम जो है 1970 में लाया गया, लेकिन सबसे पहले इसका जो केस था वो कैप्टिव मंकीज़ में, उन मंकीज़ को जो नहीं हम लोग पकड़ कर अपने साथ पालते वालते हैं, थोड़ा रखते हैं, उनमें आइडेंटिफाई किया गया था 1958 में।
ठीक है, तो ये बीमारी कोई आज की नहीं है, बीच बीच में आती रहती है, आउटब्रेक इसका मिलता रहता है, है ना। और does not have much to do with the monkeys, ये मंकीज़ के लिए उतना प्रॉब्लमेटिक नहीं होता है। uh, ये जो uh, ये ये जो बीमारी है एक वायरल बीमारी है और जनरली अगर देखा जाए तो रोडेंट्स वगैरह के थ्रू होकर ये हम लोग के शरीर के अंदर पहुंचती है। कैसे पहुंचती है बताता हूँ, वो भी अभी आपको बताता हूँ। ये फूड को कंटामिनेट कर देते हैं या किसी नुकीले इनके आ, इनकी जो क्या होती हैं जो है नहीं पंजे वंजे टाइप की जो चीज़ें होती हैं उनसे ये खुरोच देते हैं किसी जगह को, है ना, उसके द्वारा वायरस हमारे शरीर के अंदर आते हैं। वायरल इन्फेक्शन है, सिमिलर टू स्मॉल पॉक्स जैसे सिम्टम्स होते हैं। मंकी पॉक्स वायरस का जो नाम है वो ऑर्थोपॉक्स वायरस है इनका नाम। Monkey pox causes the symptoms जो कि स्मॉल पॉक्स की तरह होता है, लेकिन स्मॉल पॉक्स से ये काफ़ी कम सीवियर होता है, है ना। मतलब ये कह लो वैसे भी ये लेस सीवियर है, बहुत ज़्यादा डेथ वेथ के केसेस में देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन ये still this is the case जो कि रिपोर्टेड है। ठीक है, प्राइमरली ह्यूमन पॉपुलेशंस में zoonotic spillovers with the rodents and primates, तो इन बंदरों और इन चूहों के द्वारा ये ह्यूमन में देखा गया। पहला ह्यूमन केस 1970 में देखा गया जो कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में है। कहाँ कैसे ये ट्रांसमिट होता है उसका एक पिक्चर भी है जो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। ह्यूमंस में, ह्यूमंस से ह्यूमन में क्लोज कॉन्टैक्ट से जाते हैं। पहले तो इन एनिमल्स से होकर आपके शरीर में आए, कैसे आए, पंजों से या फिर इनके खाने से किसी जगह को कंटामिनेट कर लेते हैं। फिर ह्यूमन टू ह्यूमन, यहाँ तक कि ये बीमारी अगर देखो तो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से भी होता है। ठीक है, अगर किसी आ, बंदे को आ, है इस तरह की बीमारियाँ तो monkey pox spread mainly through the sexual transmission and close contact, not an airborne diseases, है ना। ज़्यादातर ये एयरबॉर्न नहीं देखा गया है। इंक्यूबेशन पीरियड देखें तो छः से तेरह दिन और कभी-कभी किसी केसेस में पाँच से इक्कीस दिन में जाकर बीमारी आपको सिम्टम के फॉर्म में दिखती है। सिम्टम्स में स्किन में रैशेस आ जाना, म्यूकोसल लेजन्स होना, फीवर, रैश और लिम्फ नोड्स वगैरह निकल आते हैं, गिल्टियाँ गिट्टियाँ छोटी छोटी निकल आती हैं। वैक्सीन्स देखा जाए तो खासतौर से इनके लिए भी कोई इफेक्टिव वैक्सीन्स आज तक डेवलप नहीं की गई है मंकी पॉक्स इन्फेक्शंस के लिए। यहाँ पर कुछ पिक्चर्स हैं जो दिखाने की कोशिश की गई है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जैसे कि ये कोई चूहे हुए हैं, कुछ भी है, उनके बाइट्स करने से, स्क्रैचेस करने से या कंजम्पशन ऑफ बस मीटर्स वगैरह है। ये प्राइमरली एनिमल्स, टिपिकली रोडेंट्स वगैरह जिनके द्वारा बीमारियां जो होती हैं स्प्रे होती हैं। Human to human transmission is possible but limited, बहुत कम है, ठीक है। Through close contact infected respiratory tract secretion skin lesion, but ये बहुत ही कम है, बहुत ही कम है, ना के बराबर से पीछे लिखा भी था, चलिए उस तरीके से नहीं होते हैं। सिम्टम्स अगर देखो तो हेडेक है, फीवर है, लिम्फ नोड्स है, स्वेलिंग है, स्वेलिंग है गले वले में, बैक ने बैकेज है, चिल्स है, एग्जॉशन है, रैशेस है, मसल एचेस है, और दो से तीन वीक के अंदर illness last for two to three weeks, ठीक है। तो ये है, और इनके लिए कोई अभी तक कोई ट्रीटमेंट वगैरह ऐसा कोई सुचारू रूप से इनका आया नहीं है, ठीक है। तो कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट इनके लिए अभी तक डेवलप नहीं हुआ, कोई वैक्सीन्स।
जेनरिक ड्रग्स पे बात करेंगे, हमेशा ही पॉपुलर टॉपिक है। और जेनरिक मेडिसिन को थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ जेनरिक ड्रग्स होते क्या हैं, फिर आपको उसके बारे में डिस्कशंस करते हैं। जेनरिक ड्रग्स जेनरिक ड्रग्स वैसे भी ये आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, जैसे फिक्स डोज कॉम्बिनेशंस, जैसे जेनरिक ड्रग्स, ये ऐसे टॉपिक्स हैं, those are evergreen topics for the prelims and mains both examinations. देखो ऐसा होता है कि जब कोई कंपनी किसी दवा को बनाती है, गॉट इट, जब कोई कंपनी किसी दवा को बनाती है तो उस दवा को बनाने के लिए उसमें काफ़ी पैसे इन्वेस्ट करती है, काफ़ी साइंटिस्ट लगते हैं, काफ़ी समय लगता है, और इसके बाद चलकर कोई ब्रांडेड मेडिसिन तैयार होती है ना। तो कोई कंपनी जब बनाती है तो किसी ब्रांडेड मेडिसिन को बनाती है और उसमें काफ़ी पैसे खर्च होते हैं ना, ब्रांडेड मेडिसिन को बनाती है। यही ब्रांडेड मेडिसिन को यूज़ करने के बाद, यही ब्रांडेड मेडिसिन को यूज़ करने के बाद, है ना, यूज़ करने के बाद उनका एक अपना समय होता है जिसको हम कहते हैं पेटेंट। जब पेटेंट एक्सपायरी हो जाता है उसी को जेनरिक मेडिसिन के फॉर्म में उसी तरह के सॉल्ट का उपयोग करके जो कंपनियां होती हैं उस तरह के सॉल्ट का उपयोग करती हैं, बट किसी दूसरे नाम से, लेकिन ये कंडीशन है कि पेटेंट एक्सपायर होने के बाद फिर वो उसका आ, उसका रेट वेट भी देखो तो काफ़ी हद तक कम होता है और इस तरह के सॉल्ट को एक उचित मात्रा में प्रयोग में ला सकती है, लेकिन वो ब्रांडेड मेडिसिन नाम एज अ ब्रांडेड नहीं रखती हैं, वो उसका नाम बदल देती है। जैसे एक बहुत ही सिंपल और लोकल सा एग्जांपल अगर बताऊं तो कालपॉल एक ब्रांडेड मेडिसिन है और पैरासीटामॉल जो था उसका एक जेनरिक मेडिसिन था, जबकि पैरासीटामॉल एक सॉल्ट था जो कि कालपॉल के अंदर प्रयोग में लाया जाता था, उसी सॉल्ट के नाम पर एक मेडिसिन बना दिया गया जो काफ़ी सस्ता रहा। अब ये दवाइयाँ सस्ती क्यों होती हैं? क्योंकि इन दवाइयों के अंदर कोई रिसर्च और डेवलपमेंट नहीं होता, दो सौ तीन सौ करोड़ रुपये खर्च नहीं हो रहे, या बहुत सारे साइंटिस्ट मिलकर पाँच सात साल काम नहीं कर रहे, तो ये दवाइयाँ सीधा सस्ता सस्ती होती है। और आपने सुना होगा तो जन औषधि आउटलेट है, जो जन औषधि आउटलेट होगा, जो जन औषधि आउटलेट होता है, यहाँ पर जो हमारे honourable prime minister Shri Narendra Modi ji की फ़ोटो आपने जो देखी होगी, ठीक है, वो सारे के सारे जन औषधि आउटलेट्स में एक्चुअल में जेनरिक मेडिसिन जो लिखा होता है दस परसेंट से लेकर अप टू नाइन्टी परसेंट है ना, ऐसे लिखा होता है up to ninety percent medicine are cheaper here guys. तो अब आपको समझ में आ गया होगा क्यों चीप होती हैं, ठीक है, और जेनरिक मेडिसिन एक्चुअल में कॉन्सेप्ट क्या होता है, और ये ज़रूरी भी है, ठीक है, ये ज़रूरी भी है, ठीक है, जेनरिक मेडिसिन, ठीक है। अब देखो शुरुआत में ब्रांडेड मेडिसिन को, अच्छा मार्केट में जेनरिक आने के बाद ही ब्रांडेड अवेलेबल होता है, ठीक है। देखो यहाँ पर एक रिपोर्ट आता है, ठीक है, जेनरिक मेडिसिन को लेकर, और क्या रिपोर्ट आता है कि सीधा सीधा ये रिपोर्ट आता है कि central government recently issued a warning to doctors at the government run hospitals and CGHS central government health schemes के अंतर्गत जेनरिक ड्रग्स को प्रेफर किया जाएगा, है ना। तो जो सरकारी डॉक्टर्स हैं वो जेनरिक ड्रग्स को लिखेंगे और जेनरिक ड्रग ही अलाउ करेंगे, ठीक है, पहली चीज़।
Generic drugs generally pharmaceutical products होते हैं, ठीक है, और इनमें जो होता है वो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, ठीक है, dosage form, strength, route of administration, quality, safety and intended use, ये चीज़ें जो हैं जेनरिक ड्रग्स के फीचर्स हैं जो दिखे गए हैं, ठीक है। इनके बारे में मैंने आपको बता ही दिया, स्ट्रेंथ वगैरह काफ़ी चीज़ें उसी तरह की होती हैं जैसे कि जैसे कि ब्रांडेड मेडिसिन होती है, इस तरह के सॉल्ट को यहाँ पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। जेनरिक मेडिसिन में अगर देखा जाए तो सेम एक्टिव इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किया जाता है और एक तरह से सेम थेरेपी भी होती है इनके द्वारा। तो ब्रांडेड नेम काउंटर पार्ट्स, इसमें ब्रांडेड नेम का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ ब्रांडेड नाम ही यहाँ बदल जाता है। कई बार आप दुकानों पे जाते हैं, उस तरह के सॉल्ट्स पे दुकानदार भी कहता है आपको, मेडिकल शॉप वाला, भैया ये दे दूँ, सॉल्ट ये है लेकिन दवा का नाम दूसरा है। आप कहते हैं नहीं क्योंकि डॉक्टर ने यही लिखा है, तो आप बायस हो जाते हैं कि डॉक्टर ने यही लिखा है। तो यहाँ सरकार कहती है नहीं नहीं नहीं, ऐसे बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। सरकारी जो हॉस्पिटल्स हैं, और वैसे भी आप जानते हैं सरकारी हॉस्पिटल्स में अमीर तो जाते नहीं हैं, गरीब ही जाते हैं, मिडिल या लोअर मिडिल क्लास के लोग, और आप हर किसी हर कोई जानता है ये चीज़, ठीक है। सरकारी हॉस्पिटल्स जो होते हैं, सरकारी स्कूल जो होते हैं, वो गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं। हमारे पॉलिटिशियंस, हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स, ये कभी अपने बच्चों या पैसे वाले लोगों के अपने बच्चों को कभी भी सरकारी स्कूल या सरकारी हॉस्पिटल्स में नहीं ले जाते हैं, जबकि सरकार बाध्य है आप लोगों को अच्छी चीज़ें देने के लिए, लेकिन सरकार को इससे है ना कोशिश कर रही है, बाकी जो होगा देखा जाएगा, आप और हम सब समझदार हैं। चलिए, तो ये जो न्यूज़ है, ठीक है, ये न्यूज़ इसीलिए कहता हूँ अभी भी मौका है, पढ़ लिख लीजिए, नहीं तो ज़िंदगी भर आप सरकारी चीज़ों पर ही डिपेंडेंट रह जाइएगा, ठीक है। और सरकारी चीज़ों में तो सरकारें ही उन चीज़ों को यूज़ नहीं करती हैं, तो आप कैसे यूज़ करेंगे आप भी जानते हैं, ठीक है। जो सरकारी लोग होते हैं वो बड़े बड़े हाई फाई हॉस्पिटल्स में ट्रीटमेंट कराते हैं, ब्यूरोक्रेट्स हाई फाई जगहों पे ट्रीटमेंट कराते हैं। तो अभी भी मौका है, समय है, पढ़ लीजिए, नहीं तो आप गरीब ही रह जाएंगे, गरीब रह जाएंगे, आपके माँ बाप और वो सरकारी और हॉस्पिटल और सरकारी ही जगहों पर चक्कर लगाते रहेंगे, ठीक है। ये सिस्टम तब तक नहीं सुधरने वाले हैं जब तक सरकार के सारे बच्चे और सरकार के ब्यूरोक्रेट्स के सारे बच्चे हॉस्पिटल्स और पूरे फैमिली वाले इन हॉस्पिटल्स और स्कूलों पे दाखिला लेना ना शुरू कर दें। अगर ये चीज़ें वहाँ हो गई तो अपने आप सिस्टम फेयर हो जाएगा, और ये आप सब जानते हैं। लेकिन अब दिक्कत ये है उन प्राइवेट हॉस्पिटल्स, उन प्राइवेट स्कूल्स और स्कूल्स कॉलेजेस में तो काफ़ी लोगों के पैसे लगे हुए हैं। बाकी भारत है, आप मुझसे बेहतरीन तरीके से जानते हैं, ठीक है। आइए बात करते हैं रेगुलेटरी ओवरसाइट। अब यहाँ पर देखो सी डी एस सी ओ का क्या रिपोर्ट आता है, सुनो जरा। C D S C O central drug standard control organisation India में सीधा रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, दवाइयों की quality, safety, efficacy of drugs को लेकर, ठीक है, जनरल ड्रग्स भी इसके अंदर आते हैं, ठीक है। कंपल्सरी लाइसेंसिंग का भी कुछ केस है। देखो कंपल्सरी लाइसेंसिंग का केस क्या होता है, जब मैं आपको आईपीआर पढ़ाता हूँ तो आईपीआर में जब मैं आपको आईपीआर पॉलिसी पढ़ाता हूँ, आईपीआर पॉलिसी 2016, तो उस आईपीआर पॉलिसी 2016 में आपको कहता हूँ कि भारत जो है वो डब्ल्यूटीओ के ट्रिप्स को फॉलो करता है, ठीक है, ट्रिप्स को फॉलो करता है।
और ट्रिप्स के अंदर के जो प्रोविज़न है भारत अपने आईपीआर पॉलिसी में लाता है, यानी इंटरनेशनल नियम को भारत अपनी आईपीआर पॉलिसी में लाता है, जहाँ पर एक सेक्शन थ्री डी के नाम से मैंने अपनी कंसेप्ट्स को लिखा है, किताब के अंदर भी आप पढ़ना, मेरे ख्याल से सेक्शन थ्री डी ही है, है ना, एक बार चेक कर लेना आप, मेरे ख्याल सेक्शन थ्री डी है। इसके अंदर ये प्रोविज़न है कंपल्सरी लाइसेंसिंग का। असल में कभी-कभी ऐसी कंडीशन भी हो जाती है, एडवर्स कंडीशन हो जाते हैं जब लोगों की जान बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है, और मॉर्टेलिटी रेट लेकिन बहुत ज़्यादा होता है। अब बचाना ज़रूरी हो जाता है, मॉर्टेलिटी रेट डेथ बहुत ज़्यादा हो जाता है। ऐसा केस क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो ब्रांडेड दवाइयाँ होती हैं बहुत महंगी होती हैं। तो जो कंपनी जिसने पेटेंट ले रखा है उस पेटेंट कंपनी के परमिशन के बिना ही भारत में उस तरह की जेनरिक दवाई बन सकती है। इस तरह के कुछ एक्सेप्शंस हैं जो सेक्शन थ्री डी के अंतर्गत आईपीआर पॉलिसी 2016 में रखे गए हैं और वही दवाइयाँ कंपल्सरी लाइसेंसिंग के नाम से जानी जाती हैं, उसी कंसेप्ट को हम फॉलो करते हैं। तो कंपल्सरी लाइसेंसिंग एक लीगल मैकेनिज्म है that allow the government to grant permission to the third party जो जेनरिक मेडिसिन बना रहा है या सेल या या patented invention without the consent of the patent holder. तो बिना पेटेंट होल्डर के ही आप उन दवाइयों का थर्ड पार्टी के द्वारा निर्माण करते हैं। ये कम, लेकिन ये इस तरह का कुछ एक्सेप्शनल केसेस होना चाहिए, है ना। मुझे याद है अरुण जेटली साहब जी के टाइम में when he was a he was a finance minister, I don't know exact year, बस शायद अठारह के आसपास की बात थी, है ना, मे बी सत्रह अठारह के आसपास की बात थी। उस समय में ऐसा केस लिया गया था, कुछ ऐसे मेडिसिन थे, ऐसे कैंसर वाली दवाइयाँ थी जिसमें भारत की काफ़ी महिलाएं जो थी काफ़ी सफ़र हो रही थी, तो भारत सरकार ने उसको यूज़ किया था, ठीक है। तो वो चीज़ है। It is use to balance the patent rights with the public health. देखो यहाँ पेटेंट राइट बार बार आ रहा है। It is use to balance the patent rights with the public health needs, particularly in situation where the patented products are unaffordable are short supply, है ना, या तो अनअफोर्डेबल है, आप बियर नहीं कर सकते, वेरी कॉस्टली, या फिर उसकी सप्लाई बहुत कम है। तो देखो ऐसा है, कोई भी दवाइयाँ जब मार्केट में आती हैं उसका सॉल्ट तो आप आसानी से चेक कर सकते हैं ना, कर सकते हैं, लेकिन बना नहीं सकते, बना के बेच नहीं सकते, नहीं तो फिर आईपीआर की ज़रूरत क्या थी। इसीलिए तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का होना ज़रूरी है। और सही बात है, देखो कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक ये चीज़ सही भी है, क्योंकि जिस कंपनी ने 400-500 करोड़ रुपए लगाए हैं, ठीक है ना, तो वो उसका फ़ायदा लेना चाहेगी ना, नहीं तो क्यों अगली बार इतना पैसा लगाकर, इतने साइंटिस्ट लगाकर चार पाँच साल रिसर्च करेगी। तो दोनों तरफ से ये चीज़ें हैं, बड़े बैलेंस में चीज़ों को आपको समझना होगा, ठीक है। जेनेटिक्स के एडवांटेजेस क्या क्या है? एडवांटेजेस यही है भाई, ठीक है, कॉस्ट सेविंग है, पैसा बच जाएगा, काफ़ी हद तक इक्विवेलेंट इफेक्टिवनेस है, जैसे ब्रांडेड मेडिसिन काम करती हैं वैसे भी करती हैं, एक्सेस काफ़ी बढ़ जाएगा, काफ़ी ज़्यादा इसका यूज़ किया जा सकेगा, कंपटीशन भी है एक तरह से ब्रांडेड मेडिसिन के साथ, तो ब्रांडेड मेडिसिन भी कोशिश करेंगे बहुत ज़्यादा प्राइस ना बढ़ाएं एक लेवल के बाद। आ, एक तरह से एक अल्टरनेटिव मेडिसिन भी है जो अवेलेबल है, तो शॉर्टेज वॉर्टेज की दिक्कत नहीं होने वाली है, और रेगुलेटरी स्टैंडर्ड वगैरह को भी फॉलो करना काफ़ी आसान होगा, ठीक है।
सो, क्योंकि दवाइयाँ वगैरह मिलेंगी तो आसानी से किसी तरह का कोई भी ब्लैकमेलिंग या उस तरह की चीज़ें नहीं होंगी। चैलेंजेस क्या है जेनरिक मेडिसिन को अडॉप्ट करने में, मेंस के हिसाब से भी चीज़ें हैं। पहला तो लोगों को जागरूक जागरूकता कितनी है, जागरूकता होनी ज़रूरी है। ब्रांड लॉयल्टी, क्योंकि लोगों को लगता है ब्रांडेड मेडिसिन ज़्यादा अच्छी हैं इन कंपेरिजन टू जेनरिक मेडिसिन, और डॉक्टर भी जनरली ऐसा कहते हैं, लोग ब्रांडेड मेडिसिन लिखते हैं, तो कुछ लोग कहते हैं हो सकता है डॉक्टर को कमीशन होता है ब्रांडेड मेडिसिन पे। डॉक्टर का ये कहना नहीं नहीं इनमें जो हम सॉल्ट चाहते हैं वो सॉल्ट नहीं है। तो दोनों पहलू आपको देखने होंगे, पॉजिटिव भी और निगेटिव भी। लैक ऑफ थ्रस्ट, थ्रस्ट विश्वास, मिस इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में, प्रिस्क्रिप्शन प्रैक्टिसेस, अगला रेगुलेटरी चैलेंजेस, कैसे इनका रेगुलेशन कंट्रोल किया जाए, प्राइस डिफरेंशियल्स भी हैं, बड़े लेवल पे हैं प्राइसेस वगैरह में, ठीक है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कंसर्न भी है कि अगर कोई जैसे कंपलसरी लाइसेंसिंग वाला मैं भी आपको केस बता रहा था, वहाँ पे लेकर कुछ आईपीआर के वायलेशंस भी हो सकते हैं। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं जो जेनरिक ड्रग्स के साथ हैं, है ना। नहीं तो हर चीज़ का जेनरिक ड्रग नहीं बन जाता। काफ़ी दवाइयाँ क्यों नहीं मिलती हैं जेनरिक ड्रग्स में, क्योंकि उनका एक पेटेंट होता है, और सरकार हर जगह हर चीज़ हर नियम एक तरह थोड़ी ना फॉलो कर सकती है कि हर जगह आप कंपलसरी लाइसेंसिंग कर दीजिए। तभी तो अमेरिका कई बार लेकर भारत में हो हल्ला भी कर रहा होता है कि भाई तुम हमारी ब्रांडेड मेडिसिन को फटाफट कर रहे हो, ये चल क्या रहा है, ठीक है, बना क्यों रहे हो, ये चल क्या रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं, बड़ा मिक्सिंग सा है इसमें, मतलब बड़े मैच्योर तरीके से इस टॉपिक को समझिएगा। मेंस के लिए बड़ा अच्छा टॉपिक है, इंटरव्यूज़ वगैरह में भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, और मेरी पूरी कोशिश होती है कि टॉपिक को समझो आप, ठीक है, करके फैक्ट्स की तरह आप मत समझिए, है ना, मत रटिए फैक्ट्स। UPSC है ये, समझ बूझ कर उत्तर देना होगा। और यहाँ ऐसा नहीं कि पका पकाया क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाला, अगर आपको अंडरस्टैंडिंग है सब्जेक्ट की, आसानी से लिखो। और मैं तो कहता हूँ पहले आप इंटरव्यू की तैयारी करो और मेंस की तैयारी करो, पीटी अपने आप हो जाता है, क्योंकि UPSC का पीटी फैक्ट्स नहीं है, UPSC का पीटी कंसेप्ट है, ठीक है। अगले कॉन्सेप्ट पे आते हैं जिसका नाम है vaccine drive to fight the cervical cancer, Cervavac vaccine. और एक बात बताऊं इसके बारे में, आप देखो तो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने पीछे uh, जो सेकंड टेन्योर में था, उन्होंने लास्ट टाइम है जब टेन्योर ख़त्म हो रहा था उस समय लेकर काफ़ी न्यूज़ आया था कि हमारे इंडिया में, इवन पूरी दुनिया में बात करें तो सर्विक्स कैंसर बड़ा कॉमन है, सर्वाइकल कैंसर्स। तो उसका उपचार करने के लिए जो महिलाएं हैं, जो बच्चियां हैं, उनको वैक्सीन देने की बात करिए सरकार निःशुल्क, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है इस तरह की बीमारियां। और लगभग ऐसा कहते हैं कि वन फोर्थ अगर कोई कैंसर से डेथ हो रही है तो वो सर्विकल कैंसर से ही हो रही है। तो आइए बात करते हैं, तो सर्वावैक वैक्सीन वगैरह सरकार फ्री में आपको देने जा रही है, तो बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, ठीक है, सर्वावैक वैक्सीन। देखिए इंडियन गवर्नमेंट्स ने प्लान किया है to launch a three phase vaccination campaign, है ना, तीन चरण में ये वैक्सीन दिया जाएगा। और जो वायरस है जो बीमारी कॉज करता है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस है, ठीक है। और जो महिलाएं, जो बच्चियां हैं नाइन से फोर्टीन ईयर्स ओल्ड, उनको ये वैक्सीन्स दिए जाएंगे। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव यही है कि जो सर्वाइकल कैंसर का केस है उसको मिटिगेट किया जाए, कम से कम किया जा सके। और ये most common type of cancer है जो मैंने अभी आपको बोला था, एवं वीमेन जो पूरी दुनिया की बात हो रही है, और second most common in India.
ठीक है, तो महिलाओं में होने वाला पूरी दुनिया में सबसे कॉमन कोई कैंसर है तो सर्वाइकल कैंसर है। तो ऐसे महिलाएँ वगैरह जो बच्चियाँ हैं वो सुन लें, आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। सरकार खुद इन चीज़ों को लेकर जागरूक है। ह्यूमन पैपिलोमा वायरस वैक्सीन जो है एक्चुअल में ये cervical cancer as well as a cancer of anus, vagina और ओरोफेनिक्स, इन जगहों पर होने वाला कैंसर है जो कि होता है। अब ठीक है, एक कुछ स्ट्रेन्स वगैरह हैं, वायरसेस के स्ट्रेन्स हैं, मैं बताऊंगा। स्ट्रेन्स क्या होते हैं, मैंने आपको बोला था कि वायरसेस के म्यूटेशंस होते हैं उनके जेनेटिक कैरेक्टर्स में, और उनके जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं या डीएनए आरएनए, जल्दी तो आपको आरएनए ही मिलेंगे, वो लगातार अपने आरएनए सीक्वेंसेस को चेंज कर रहे होते हैं। ये चीज़ मैंने आपको आ, आ, किसी एक वीडियो में जाना, आपको पीछे में आपको एक वीडियो में लगा कोरोना डायरी, वहाँ मैंने कहा था कि जो उस वायरस के स्ट्रेन ज़्यादा होते हैं उसके वैक्सीन्स बनाना उतना ही डिफिकल्ट होता है, क्योंकि वायरस अपने न्यूक्लिक एसिड को तुरंत लेके म्यूटेट कर जाता है, चेंज कर जाता है। इसीलिए तो भारत में जब कोविड वायरस के वैक्सीन्स बनाए गए तो पहले एक डोज दिया गया, फिर दो डोज दिया गया, फिर बूस्टर डोज दिया गया, यानी समय के साथ साथ कुछ वायरसेस में जो चेंजेस हो रहे हैं जेनेटिक कैरेक्टर, उनको भी किल करना है, उसके हिसाब से वैक्सीन्स में कुछ नए डोज और कुछ तीसरे डोज दिए गए ताकि पूरे स्ट्रेन के खिलाफ वायरस को इनएक्टिव किया जा सके। वही चीज़ यहाँ पे भी है, वही चीज़ यहाँ पे भी है। जो एचपीवी वैक्सीन जिसको सर्वावैक्स कह रहे हैं, ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने इसको लॉन्च किया है एचपीवी वैक्सीन के नाम पे सर्वावैक्स 2023 में। ठीक है, this vaccine is likely to play a significant role in the government vaccination campaign against the human papilloma virus. अब देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको बता रहा हूँ। ये जो फोर स्ट्रेन ऑफ वायरस है, है ना, उनके खिलाफ ये ज़्यादा इफेक्टिव है। और वो कौन कौन से वायरस के स्ट्रेन है, वही स्पेसिफिक न्यूक्लिक एसिड जो मैं थोड़ा सा आपको बेसिक समझाने की कोशिश कर रहा था, टाइप सिक्स, टाइप इलेवन, टाइप सिक्सटीन और टाइप एटीन। और आपको मैं बता दूं सबसे कॉमन अगर कोई ह्यूमन पेपिलोमा वायरस स्ट्रेन है तो टाइप सिक्सटीन और टाइप एटीन है, जो अभी आपको आगे दिखाऊंगा। ठीक है, जो आपको अभी आके दिखाऊंगा। Cervavac is based on virus like particles, जैसे कि हेपेटाइटिस बी वैक्सीनेशंस में यूज करते हैं, वैसे यहाँ पर भी कुछ वायरस के तरह के पार्टिकल्स को वैक्सीन के द्वारा शरीर के अंदर इंजेक्ट कर कर शरीर में इम्यूनिटी लाने की कोशिश करते हैं। सर्वाइकल कैंसर अगर देखा जाए तो ठीक है, वीमेंस के सर्विक्स में होता है, ठीक है, और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा कॉमन है और फोर्थ मोस्ट कॉमन कैंसर जो महिलाओं के अंदर होता है, मैंने अभी आपको बोला था। ठीक है, और ये देखा जाए तो वन फोर्थ ऑफ डेथ अगर महिलाओं में अगर हो रहा है किसी कैंसर की वजह से तो वो सर्वाइकल कैंसर ही है। ठीक है, और लगभग 99% जो सर्वाइकल कैंसर होते हैं उसके पीछे जो रीज़न होता है वो एक्चुअल में ह्यूमन पैपिलोमा वायरस का ही स्ट्रेन होता है जो देखा गया है। और ये सेक्सुअल कॉन्टैक्ट वगैरह के थ्रू ही इस तरह की बीमारियां जो होती हैं वो जाती हैं। अब स्ट्रेन्स और ऑन्कोजेनिक पोटेंशियल की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो high risk human papilloma strain है वो मैंने बोला था टाइप 16 और टाइप 18 ही है। अप्रॉक्सीमेटली 85% जो सर्वाइकल कैंसर का केस होता है पूरी दुनिया में वो इन्हीं वायरस के स्ट्रेन से होता है, टाइप 16 टाइप 18 जो मैंने अभी आपको पहले बोला था। 14 ह्यूमन पेपिलोमा वायरस टाइप्स हैं जो आइडेंटिफाई किए जा चुके हैं जिनसे कैंसर होता है।
ठीक है, वैक्सीनेशन कैंपेन जो सरकार लाई है तीन फेज में दिया जाएगा। नाइन, नौ से चौदह साल की जो बच्चियाँ हैं प्यारी प्यारी सी, उनको दिए जाएंगे ये। और ठीक है, ये एच पी वी रिलेटेड कैंसर और जेनेटिकल वर्ड्स वाले जो कैंसर होते हैं उनको काफ़ी हद तक कंट्रोल कर देगा। अच्छा इनिशिएटिव है सरकार की तरफ से और यहाँ पे सरकार को बहुत सारी दुआएं मिलेंगी, सरकार अच्छे अच्छे काम ऐसे ही करते रहे। आगे आते हैं इनवर्स वैक्सीन के बारे में बात करते हैं। देखो ऐसा होता है हमारे ऑटो इम्यून जो सिस्टम होता है वो लगातार ख़त्म हो जाता है, है ना। बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं तो जिनको फिर से जनित करना, जनरेट करना, ये काम होता है इनवर्स वैक्सीन का। बताता हूँ, थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आ, किस तरीके से इनवर्स वैक्सीन जो है वो इफेक्टिव है, ज़रा समझना। Researchers has been developed the inverse vaccines, inverse vaccine that reverse the damage caused by autoimmune diseases. जैसे मैंने भी आपको बोला कुछ ऑटो इम्यून डिजीजेस होती हैं जिससे हमें मल्टीपल स्क्लेरोसिस, टाइप वन डायबिटीज़ और रूमेटॉइड्स आर्थराइटिस नामक बीमारियां होती हैं। इस तरीके से जो हमारे बॉडी के जो डैमेज ऑफ सेल और टिश्यूज़ होते हैं उनकी रिकवरी इनवर्स वैक्सीन कर देता है, जिससे आराम से थेरेपी हो जाती है। ठीक है, अब देखो होता क्या है ऑटोइम्यून डिजीज़, पहले होता क्या है, पहले ऑटोइम्यून डिजीज़ को समझो। ये ऐसी बीमारियां होती हैं इसमें बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम जो होती है उसको टारगेट किया जाता है, जिससे क्या होता है हमारे अपने टिश्यूज़, हमारे जो आ, हमारे जो अपने टिश्यूज़ वगैरह होते हैं खुद ही टारगेट हो जाते हैं, उनसे वो डैमेज हो रहे होते हैं। इसमें होता क्या है, जो टी सेल होते हैं ना वो प्रभावी नहीं हो पाते हैं। ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स में होता क्या है, जो टी सेल होते हैं वो खुद रिएक्टिव हो जाते हैं। असल में टी टी एस सेल क्या होता है, ये ऐसे सेल होते हैं जो बॉडी के अंदर इम्यूनिटी प्रोटीन बनाते हैं, लेकिन यहाँ हेल्पलेस हो जाते हैं। ये क्या करते हैं, ये खुद ही सेल्फ रिएक्टिव हो जाते हैं, ठीक है, और अपने ही सेल और टिश्यूज को जो हेल्दी ऑर्गन्स वगैरह टिश्यूज होते हैं, है ना, उन्हीं को उन्हीं को नुकसान पहुंचाने लगते हैं। ये काम तो अमूमन वो करता है जब कोई बाहर का वायरस या बैक्टीरिया शरीर के अंदर आता है, और यहाँ शरीर का जो रक्षक है, हेल्पर टी सेल जो शरीर की इम्यूनिटी बनाता है, वही शरीर का भक्षक बन जाता है, ठीक है ना। अब इसी के अगेंस्ट में, इसी के अगेंस्ट में ऑटो इम्यून डिजीजेज जो है वो, सॉरी इनवर्स वैक्सीन जो है वो कारगर सिद्ध होती हैं। कैसे होती हैं, देखो जो ट्रेडिशनल वैक्सीन्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे शरीर में इम्यून सिस्टम को आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, और इम्यून सिस्टम को आइडेंटिफाई करने के बाद उनको कहते हैं भैया जो एक्सटर्नल पैथोजन आ रहे हैं, डिजीज कॉजिंग एजेंट आ रहे हैं, उनको मारो स्पेसिफिक एंटीजन के खिलाफ। ये ये पैथोजन जो है वो क्या एक तरह के एंटीजन है, प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले ऑर्गेनिजम्स। लेकिन वहीं इनवर्स वैक्सीन क्या करते हैं, ये erasing the immune system's memory of a particular molecules, जो हमारे जो जो टी सेल्स वगैरह जो चीज़ें नुकसान हो गई हैं, जो हमारे शरीर का भक्षक हो गई हैं, उनको आइडेंटिफाई कर उनको सही कर देते हैं, और जिससे जिससे क्या होता है, टीच करते हैं not the target self antigen associated with the auto immune diseases, यानी टी सेल वगैरह को फिर से सही कर देते हैं, जिससे वो इम्यूनिटी सिस्टम जो ऑटो इम्यून सिस्टम जो लॉस होता है उसको फिर से रिकवर कर देते हैं। इसीलिए इसको इनवर्स कहते हैं, अपोजिट कर देना, जिस फॉर्म में लॉस हुआ था उस फॉर्म में फिर से ओरिजिनल कंडीशन में लाना। Mechanism of action of inverse vaccine की बात करें तो इनवर्स वैक्सीन जो होते हैं इनके बेनिफिट्स होते हैं, जनरली जो लीवर वगैरह का जो नेचुरल प्रोसेस होता है उसको फिर से वो रिगेन कर देते हैं।
ये इम्यून सिस्टम्स को रिकॉग्नाइज करते हैं और जो मॉलिक्यूल्स वगैरह होते हैं वैक्सीन्स को जो ऑटोइम्यून रिएक्शन होता है है ना, जो हेल्दी सेल्स के अगेंस्ट पे उसको फिर से सही कर देते हैं। ये थोड़ा सा इन्वर्स वैक्सीन का टॉपिक है, याद रखना। इट इज़ अ गुड और गुड क्वेश्चन क्योंकि थोड़ा सा अलग हटकर ये चीज़ है जो न्यूज़ में रहा है इस साल विषय में। तो थोड़ा सा ये क्वेश्चन इतना आपके लेवल के लिए बहुत होगा, ठीक है। और इस पर काफ़ी काम चल रहा है आगे आने वाले समय में भी। अगले टॉपिक पे चलते हैं। सीरम कंपनी द्वारा बनाया गया एचपीवी वैक्सीन है, वही कैंसर वाली बात जो कर रहे हैं, सर्विक्स कैंसर वगैरह की। Human papilloma virus vaccines is non inferior to Gardasil. Gardasil जो डब्ल्यू एच ओ द्वारा मान्यता प्राप्त है और अगर देखा जाए तो सबसे बेहतरीन वैक्सीन जो आज तक बोला जाता था ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के लिए, तो उसके अगेंस्ट अगर देखा जाए तो एक नया वैक्सीन है जो भारत का न्यूज़ में रहा है। इवन सीरम इंस्टीट्यूट द्वारा बनाया गया जो वैक्सीन है जिसका नाम है सर्वावैक। ओके, सर्वावैक एक तरह से ह्यूमन पैपिलोमा वायरस वैक्सीन है जिसके बारे में पीछे भी हम लोगों ने बात किया है। ओके, सर्वाइकल कैंसर वगैरह के बारे में, सर्विस का कैंसर बारे में, जिसको बताया गया कि इसका कुछ ट्रायल किया गया और जो गार्डासिल वैक्सीन है उसके अगेंस्ट पर ये काफ़ी बेहतरीन जो है इसने रिजल्ट दिए हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी बात करते हैं, सर्वेवैक्स के डोजेस पे बात करें कि double the antibody response against the HPV जो गार्डासिल से दिया गया। तो गार्डासिल के कंपैरिजन में इसका जो एंटीबॉडी रिस्पॉन्स है, एंटीबॉडी वही होता है जो प्रतिरोधकता देता है हमारी बॉडी के अंदर, इसका रिस्पॉन्स टू टाइम्स ज़्यादा था। ओके, और ये भी देखा गया कि ज़्यादातर यंग लोगों में ही गार्डासिल भी दिया जाता है, तो यंग लोगों में ही अगर सर्वावैक भी दिया जाए तो उसका इफेक्टिव इफेक्टिवनेस जो होता है वो ज़्यादा होता है। इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंडेशंस दिए भी हैं सर्वावैक्स के यूज़ करने के लिए, चेक करने के लिए, और इन कंपैरिजन टू गार्डासिल जो इफेक्टिव है वीमेंस में 15 से 26 साल की महिलाओं में, ठीक है। तो उसी तरह का ट्रायल डब्ल्यू एच ओ ने सर्वेवैक्स के लिए भी दिया है, चेक किया है इवन, और इसके बेसिस पर ये चीज़ें आई हैं कि इसका रिस्पॉन्स जो है वो काफ़ी बेहतर है। इवन सर्वावैक्स जो है वो काफ़ी सेफ़ है, काफ़ी इफेक्टिव है अगर देखा जाए, और एक अच्छा ह्यूमन पैपिलोमा वैक्सीन्स के ऑप्शंस के फॉर्म में उभरता हुआ दिख रहा है। यानी भविष्य में ये जो सर्वावैक है एक अच्छा ऑप्शन हो सकता हो सकता है जैसे आज हम दूसरे कंट्री से ले रहे हो, भारत दूसरे कंट्री को देना शुरू कर दे, ठीक है। तो समय तो कोई जानता नहीं है। 2006 में फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन जो यूएस की एजेंसी है, इसे अप्रूव किया था मार्क कंपनी का बना हुआ गार्डासिल जो है, जिसको सर्वाइकल कैंसर को रोकने के लिए इसका यूज़ किया गया था, ठीक है। इसकी परमिशन दी गई थी जेनाइटल वर्ड्स वगैरह जो वीमेन में होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ न्यूज़ थे। ये 2006 से ये वैक्सीन जो है वो फीमेल्स को दिया जा रहा है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस को कंट्रोल करने के लिए। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं जिसका नाम है बबल बेबी सिंड्रोम, जिसे आप एस के नाम से भी जानते हैं। अब बबल बेबी सिंड्रोम क्या है एस किसे कहते हैं? एस का पूरा नाम होता है एक्चुअल में severe combined immuno deficiency disease. Okay, bubble baby syndrome actual में एक केस है जो मुंबई में हुआ है और उसमें है क्या मैं आपको बताऊँ, एक ट्रीटमेंट है जो दो महीने है ना, दो महीने जस्ट पैदा हुई एक छोटी सी बच्ची है, उसमें इस तरह के केस को देखा गया जहाँ पर बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के द्वारा उसको इस बीमारी से बचाया गया, बबल बेबी सिंड्रोम। पर आपको बताऊँ ये ट्रीटमेंट बहुत जल्दी हो जाना चाहिए, यहाँ तक कह लो कि पहला साल उस बच्चे के बर्थडे के पहले ये ट्रीटमेंट हो जाना है, तभी वो बच्ची को बचाया जा पाना संभव होगा। और ये ट्रीटमेंट जो ये जो ये जो बबल बेबी सिंड्रोम है, जिसे सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी प्रॉब्लम भी कहते हैं, ये बहुत ही एबनॉर्मल है और rarest of the rare case में ही देखने को मिलता है। It's not a very common disease कि आपको हर जगह ये बीमारी दिख जाएगी। तो बबल बेबी सिंड्रोम एक तरह का एक्चुअल में देखा जाए तो रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है और हमारे इम्यून सिस्टम को प्रभावित करता है, हमारी प्रतिरोधक क्षमता को। वही प्रतिरोधक क्षमता जिसकी वजह से कोई जीवाणु विषाणु हमारे शरीर के अंदर लगातार जाता है तो हमारे अंदर उसकी इम्यूनिटी बन जाती है, यानी एंटीबॉडी बन जाता है, उसकी इम्यूनिटी प्रोटीन बन जाती है, जिससे कोई भी पैथोजन या डिजीज कॉजिंग एजेंट जो हमारे शरीर में जाता है वो प्रभावी नहीं होता है। अब यहाँ पर देखिए एक्चुअल में होता क्या है, जो बच्चा होता है उसका जो प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स होता है वही काम करना बंद कर देता है। एक तरह से प्राइमरी इम्यून इम्यूनिटी जो होती है बच्चे की बाई बर्थ जो बॉडी के अंदर मतलब होनी चाहिए, वो चीज़ बच्चे को बचाने की कोशिश नहीं कर पाती है, तो यहाँ पर प्राइमरी इम्यून डेफिशिएंसी होती है, ठीक है, जो यहाँ पर कंप्रोमाइज्ड होती है इस बीमारी में बबल बेबी सिंड्रोम के केस में। अब एस सी I D effect कैसे बॉडी को प्रभावी करता है वो आपको मैं दिखाऊं तो हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है शुरुआत से ही वो ख़राब हो जाता है। और आपको बताऊं हमारा जो बच्चे वगैरह होते हैं उसकी इम्यूनिटी जो होती है वो बोन मैरो के द्वारा ही बनती है, क्योंकि बोन मैरो अगर देखा जाए तो जो स्टेम सेल्स वगैरह होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स के ब्लड सेल्स वगैरह का निर्माण करते हैं। देखो जो बोन मैरो होता है, आपको पीछे के बायोटेक के डिस्कशन में मैंने बोला था, बोन मैरो वगैरह के अंदर के जो स्टेम सेल्स वगैरह भी होते हैं वो काफ़ी इफेक्टिव होते हैं। यही बोन मैरो वगैरह के जो सेल्स होते हैं यही चल के हमारी बॉडी में आर बी सी, डब्ल्यू बी सी और प्लेटलेट्स का निर्माण करते हैं, और यही डब्ल्यू बी सी यानी लिम्फोसाइट्स हमारे शरीर की एंटीबॉडी बनाते हैं। इस बारे में हम लोगों ने पीछे भी बात किया हुआ है बायोटेक के डिस्कशन में, एक बार फिर से आप देखना, वहाँ पर मैंने आपको काफ़ी चीज़ें बताई हुई हैं। उसके अलावा अब देखो डब्ल्यू वाइट ब्लड सेल का क्या काम होता है, मैंने अभी वही बोला, वाइट ब्लड सेल वही होते हैं जो बॉडी के अंदर लिम्फोसाइट्स पर्टिकुलरली होते हैं। ये हमारे शरीर के अंदर जो डिफरेंट तरह के एंटीजन आते हैं उनको मारकर हमारी बॉडी को बचाने की कोशिश करते हैं। टी सेल और बी सेल की बात करें तो ये हमारी बॉडी में प्राइमरी इम्यूनिटी के फॉर्म में शुरुआत में ही होते हैं। बोन मैरो के अंदर बी सेल्स जो ग्रो करते हैं और थाइमस ग्लैंड के अंदर जो होते हैं वो टी सेल जो होते हैं वो डेवलप करते हैं। यह हमारी बॉडी में डिफरेंट तरह के जो इन्वेडर्स होते हैं यानी पैथोजन वगैरह होते हैं उनको मारने का काम करते हैं, जबकि वहीं एंटीबॉडी वगैरह भी बनाने का काम बी सेल के द्वारा किया जाता है। कहीं कहीं तो ये भी कहा जाता है कि जो थाइमस ग्लैंड होता है उसके अंदर टी सेल जो पाए जाते हैं वो बोन मैरो सेल के अंदर के जो बी सेल्स होते हैं उनको स्टिमुलेशन करने का काम भी करता है, या कह लो उनको हेल्प करने का काम भी करता है, जिससे चलकर बी सेल ही हमारे बॉडी में जो बोन मैरो के अंदर पाए जाते हैं वो लिम्फोसाइट्स यानी यानी एंटीबॉडी बनाकर हमारी शरीर की सुरक्षा किसी एंटीजन यानी फॉरेन पैथोजन जो बैक्टीरिया वायरस या कोई चीज़ शरीर के अंदर आ रहा होता है उससे बचाने का प्रयास करते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो बबल बेबी सिंड्रोम, और ये कि यहाँ पर जो ट्रीटमेंट है वो कौन सा है, स्टेम सेल यानी बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन ही किया गया है, ठीक है। और ये अच्छा है, ट्रीटमेंट है, काफ़ी हद तक सक्सेसफुल रहा, उसका केस भी आपको दिखाता हूँ। कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी डिजीज जो है, ठीक है, इम्यूनिटी की डिफिशियंसी यहाँ पर हो जाती है। इम्पैक्ट ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स अगर देखो तो प्रॉपरली बॉडी के अंदर जो फंक्शनिंग होती है without functioning of immune system, है ना, यहाँ पर काफ़ी बॉडी के अंदर जो पैथोजन होते हैं जैसे वायरस, बैक्टीरिया, फंगी वगैरह, वो हमारे बॉडी में फ्रिक्वेंटली एंटर कर जाते हैं। अब एस सी I D के बारे में जो हम बात कर रहे थे, ये बीमारी जो है एक तरह से देखा जाए तो इनहेरिटेड म्यूटेशन है जो पेरेंट्स से नेक्स्ट जनरेशन में आता है। और ये जो म्यूटेशन होता है अगर देखा जाए तो देखो ये इनहेरिटेड म्यूटेशन है, जब पेरेंट्स से नेक्स्ट जनरेशन में बच्चा आता है उस केस में उसके जेनेटिक एबनॉर्मेलिटीज़ होती है, उन केस में ये बीमारी देखी जाती है। और ये जो जेनेटिक म्यूटेशन होता है वो एक साथ कई जीन में होने वाला है, इसीलिए इसको हम मल्टीपल जीन में होने वाला म्यूटेशन भी कह सकते हैं। म्यूटेशन क्या होता है? बेसिक तरीके से अगर आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो म्यूटेशन को लिखा जाता है सडन एब्रप्ट चेंज, जो हमारे जेनेटिक कैरेक्टर को तुरंत बदल देता है। और म्यूटेशंस 99.9% केसेस में हार्मफुल ही होते हैं। तो ये आपको हार्मफुल म्यूटेशंस है, और जहाँ पर मल्टीपल जीन को एक साथ इफेक्ट डाला जाता है। और लेकिन ये बीमारी जो भी होती है वन या है ना one or both birth parents to be child, है ना, मतलब pass down from a one or both birth parents to the child. यानी कहने का मतलब एक बार आपको बताऊं, मैंने पहले भी कहा कि यहाँ पर पहले बर्थडे के पहले ही बच्चे का ट्रीटमेंट कर पाना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नहीं कर पाते हैं तो बच्चे की मृत्यु तक हो जाती है, क्योंकि बच्चे की सारी इम्यूनिटी सिस्टम अगर चली जाती है तो आप कैसे बचोगे। जैसे आपने कुछ एड्स वगैरह में सुना होगा, एड्स वगैरह की बीमारी में भी धीरे धीरे हमारे B H T H lymphocytes होते हैं, हेल्पर टी सेल, वो मरते हैं तो शरीर की प्रतिरोधकता कम होती जाती है। इसलिए जो लोग इन्फेक्टेड होते हैं उनको एड्स लोगों के सामने आगे आगे बगल आने की ज़रूरत नहीं होती है, नहीं तो उसका इन्फेक्शन जो होता है एट परसेंट वगैरह के अंदर जल्दी हो जाता है। सिम्टम एस सी I D के केस में देखो तो क्या क्या चीज़ें हैं, देख लेते हैं छोटा सा। इनिशियली अपीयर हेल्दी, ठीक है, शुरुआत में बच्चा काफ़ी हेल्दी दिखता है, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही बर्थ थोड़ा थोड़ा बच्चा ग्रो कर रहा होता है, है ना, सिम्टम्स आने शुरू होते हैं। और बॉडी के अंदर जो जैसे क्रोनिक डायरिया है ना, फ्रिक्वेंट रिस्पिरेटरी इन्फेक्शंस है ना, सांस वगैरह लेने की दिक्कतें वगैरह होनी शुरू हो जाती हैं। पीडियाट्रिक इमरजेंसी है, ठीक है, तो यहाँ पे first birthday without the interventions, ठीक है, बच्चे को उसके पहले ट्रीट करना ज़रूरी होता है। स्टेम सेल ट्रांसप्लांट में एक्चुअली बोन मैरो को निकालकर ट्रांसप्लांट किया जाता है। जो बच्चे के अंदर जाने के बाद स्टेम सेल्स में क्या होता है, एक एक प्रॉपर क्षमता होती है, जो बायोटेक में मैंने पीछे के क्लास में पढ़ाया हुआ है, आप करंट अफेयर्स की क्लास अगर सुन रहे होंगे तो आपको मिलेगा कि स्टेम सेल में सिर्फ सिर्फ रीजनरेशन की क्षमता होती है, डिफरेंशिएशन की क्षमता होती है और स्पेशलाइज होने की क्षमता होती है। बॉडी के अंदर पाए जाने वाला ऐसा एक विशेष सेल है जो इस तरह की क्षमता रखता है। उसी लिए अगर स्टेम सेल को लेकर, अगर स्टेम यानी कह लो इस पूरे ब्लू बेबी ये एस सी I D बीमारी में stem cell treatment is the best option for its treatment, और जो मुंबई में ऐसा हुआ है और बच्चे की जान को बचाया गया है। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं जिसका नाम है ड्रेस सिंड्रोम, है ना। अलग अलग बीमारियां हैं ड्रेस सिंड्रोम। ड्रेस सिंड्रोम जो है आपको बताऊं तो ये कुछ आ, बताता हूं आपको, कुछ पेन किलर्स हैं जिसका नाम देखो लिखा हुआ है मेफेनेमिक एसिड, इसकी वजह से होने वाला एक प्रॉब्लम है। और जो रिपोर्ट हुआ है इंडियन फार्माकोपिनिया कमीशन ने, बात करेंगे इंडियन फार्माकोपिनिया कमीशन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट कमीशन है। ये सारा रख रखाव करता है, देखभाल करता है, किसी भी तरह की कोई दवाएं अगर हम ले रहे हैं तो किस तरीके से उसका एक्सपोजर वगैरह हमारे शरीर के अंदर जाता है। इसने ये रिपोर्ट दिया है कि डॉक्टर्स को अलर्ट भी किया है, पेशेंट को भी, कि देखो भाई ऐसा है कि अगर आप मेफेनेमिक एसिड का प्रयोग करते हैं जो पेन किलर के रूप में होता है, ठीक है, ये एक बीमारी कॉज करता है, एक सिंड्रोम बोलिए। सिंड्रोम एक्चुअल में एनसीईआरटी किताब में लिखा गया मल्टीपल नंबर ऑफ डिजीज, लेकिन सिंड्रोम अगर वास्तविक रूप में बोले तो एक एबनॉर्मलिटी भी है, जैसे क्रोमोसोमल एबरेशंस वगैरह हो जाते हैं अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी है तो, या मेरी एनसीईआरटी का आगे यूट्यूब के जो वीडियोस होंगे उस पर आप सुनना जरूर, क्योंकि Klinefelter syndromes, Edward syndrome, Down syndrome, Patau syndrome, इस तरह के बहुत सारे सिंड्रोम्स होते हैं जिसमें क्रोमोसोमल एबरेशंस होते हैं, क्रोमोसोम्स में कुछ कमियां हो जाती हैं उनकी संख्या में या उनके कुछ म्यूटेशंस हो जाते हैं, ठीक है। तो लेकिन एनसीईआरटी में सिंड्रोम को डिफरेंट ग्रुप ऑफ डिजीज़ के फॉर्म में एनसीईआरटी के बुक में लिखी गई है। फिलहाल हमें उससे क्या लेना देना, ड्रेस सिंड्रोम का मतलब क्या होता है उसका फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ। Drug reaction with eosinophilia and systemic symptoms syndrome, जैसे हम ड्रेस सिंड्रोम के नाम से जानते हैं, और ये इस पेन किलर की वजह से होता है। ड्रेस सिंड्रोम को ही हम लोग डीआईएचएस के नाम से भी जानते हैं, drug induce hyper sensitivity syndrome के नाम से भी जानते हैं। ये एक तरह की ड्रग एलर्जी होती है जो दवाइयाँ आपके शरीर में जाने के बाद आपको एक तरह का एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है, और ये एक्चुअल में इस पेन किलर की वजह से आइडेंटिफाई किया गया। ओके, यहाँ पर होता क्या है, जो वाइट तरह के जो प्रॉब्लम्स होते हैं उनमें डिफरेंट तरह के मेडिटेशंस आपको लेने होते हैं, response of different types of medications, क्योंकि बॉडी में किस तरीके से इसका इफेक्ट जाएगा इसका पता है नहीं। ये जो सिंड्रोम है जिसके बारे में हम बात करें, ड्रग सिंड्रोम के बारे में, ये एक्चुअल में एक तरह से characterise by the broad spectrum of clinical symptoms, है ना। ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब होता है बहुत सारे तरह की बीमारियों के लिए जिसका उपयोग किया जाए, ठीक है। जैसे ब्रॉड स्पेक्ट्रम मेडिसिन होते हैं तो यहाँ पे ब्रॉड स्पेक्ट्रम कैरेक्टराइज को लेकर होता है, और जनरली ये जो इमर्ज होता है ये सिम्टम्स करीब करीब दो से आठ वीक के अंदर इस तरह की दवाइयों को लेने के बाद उसका प्रभाव शरीर के अंदर दिखता है। Okay, symptoms of drug syndromes में होता क्या है, अगर इस तरह के सिम्टम्स होते हैं तो सबसे पहले ये देखो, इसमें आपकी बॉडी पर रैशेस आना, चत्ते वत्ते बढ़ जाना, फीवर होना, इओसिनोफिल वगैरह का एलिवेट होना, बॉडी के अंदर स्वेलिंग टाइप की चीज़ें, स्किन में इसका प्रभाव पड़ता है, पेशेंट्स जिनमें एक्सपीरियंस कॉम्प्लिकेशंस, ऑर्गन्स वगैरह के काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, खासतौर से आपका लीवर, लंग्स और किडनी काफ़ी प्रभावित होता है। इसमें शरीर के अंदर के डिफरेंट जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं जैसे हार्ट है, पैंक्रियास है, इंटेस्टाइन है, इनको काफ़ी प्रभाव डालता है ये इस तरह का सिंड्रोम। ट्रीटमेंट की बात की जाए तो मेडिकेशंस हैं, खासतौर से मेडिकेशंस हैं, और दो खासतौर से दवाइयाँ हैं जो ज़्यादा यूज़ में लाई जाती हैं। एक तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हैं, जिनको दिया जाता है जनरली इन्फ्लेमेशन वगैरह जो स्वेलिंग होती है ऑर्गन्स वगैरह में उसको कंट्रोल करने के लिए। और दूसरा है साइक्लोस्पोरिन। ओके साइक्लोस्पोरिन जो हमारे शरीर का इम्यूनो सप्रेशन वगैरह को आ, मतलब कुछ केसेस जो होते हैं इम्यूनो सप्रेशन वगैरह की इम्यूनिटी वगैरह का जो लॉस हो जाता है उसको फिर से गेन करने के लिए ठीक है ये दो कुछ ट्रीटमेंट है। फिलहाल फिर मैं आपको बताता हूँ आपके पेपर में कभी भी पेपर वगैरह नहीं पाया जाता है लेकिन ड्रेस सिंड्रोम ध्यान रखना एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि ड्रेस कुछ कपड़े से मिलता जुलता टर्म है। न्यूज़ में रहा मुझे लगा क्या पता ये क्वेश्चन आ ही जाए। रिसेंटली हाल में ड्रेस सिंड्रोम न्यूज़ में रहा क्या है ये ऐसा कुछ कह के UPSC दे देता है तो ये आपके लिए बहुत कुछ है इससे ज़्यादा इसमें कुछ करने की ज़रूरत है नहीं। उस कमीशन के बारे में जो मैं आपसे कह रहा था इंडियन फार्माकोपीनिया कमीशन उसका रोल क्या है जिसने ड्रेस सिंड्रोम के बारे में बताया है किस तरीके से क्या क्या इश्यूज हो रहे हैं पेन किलर लेने में इस तरह की दिक्कतें जो हो रही हैं। देखो अगर आईबीसी के बारे में बात करें तो ये एक तरह का ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है स्वायत्त इंस्टीट्यूशन है। Ministry of health and family welfare के अंतर्गत ये इंस्टीट्यूशन काम करता है। आ, ये सारे के सारी जो दवाइयाँ होता है उसका एक स्टैंडर्ड बनाता है साथ साथ डिफरेंट तरह के डॉक्यूमेंट्स वगैरह पब्लिश करता है दवाइयों के बारे में उनकी जानकारी देता है। साथ ही साथ अगर देखा जाए कि, कि ड्रग को आइडेंटिफाई कर उसका एक स्टैंडर्ड बनाता है किस तरह की दवाइयाँ किस स्टैंडर्ड पे बननी चाहिए। और साथ साथ जो आईपी रेफरेंसेस होते हैं आ, ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी वगैरह की बात करें तो सब्सटेंसेस वगैरह में कौन कौन सी चीज़ें यूज़ की गई, जैसे कोई मेडिकल में कोई दवाइयाँ बनती हैं तो उनका जो केमिकल इंग्रेडिएंट्स होता है उसको लेकर भी ये काफ़ी टेस्टिंग और वेरीफाइंग वगैरह प्योरिटी ऑफ ड्रग्स की टेस्टिंग भी करता है। कहीं कोई मिलावट नहीं या फिर ऐसा है कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी वाली कोई दवाइयाँ हैं उसका कोई उल्टा पुल्टा मिश्रण किया जा रहा हो या फिर जेनरिक बनाने की कोशिश लोग कर रहे हो जबकि अभी उसका पेटेंट एक्सपायर नहीं हुआ है, जिसके बारे में हमने पीछे के डिस्कशन किए हैं। कोई भी दवा जेनरिक मेडिसिन बनने के पहले उस दवा का पहले पेटेंट एक्सपायर होना चाहिए, ठीक है। तो काफ़ी हद तक इसके काफ़ी सुपरविजन है क्योंकि supply IP reference substances, IPR intellectual property rights reference substances वगैरह को भी चेक करता है कि ऐसा ना हो कोई उस तरह की चीज़ों को, केमिकल इंग्रेडिएंट्स को यूज़ कर रहा हो, क्योंकि जो कंपनियां कोई दवा बनाती है उन कंपनियों के एक निश्चित समय के लिए उनका पेटेंट राइट दिया जाता है। अगले डिजीज पे चलते हैं जिसका नाम है Guillain Barre syndrome. Guillain Barre syndrome वैसे भी ये 2022 के तेईस के लिए भी क्वेश्चन पेपर में रहा था, पर उधर उस सालों में पेपर में नहीं आया है, लेकिन अभी ये 25 के लिए भी ध्यान रखिए, ये टॉपिक आपके पेपर के लिए अभी भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पर कोई क्वेश्चन आए नहीं और ये टॉपिक हमेशा न्यूज़ में रहता है। इस बार भी गुइलेन बेयर सिंड्रोम में न्यूज़ रहा है। इवन आप देखें तो तेईस चौबीस वगैरह के लिए भी जो पेपर्स हैं उनकी तैयारी करते समय भी मैंने ये चीज़ें पढ़ाई थी, ठीक है। फिर still it is a common. Peru में 2023 में एक रिपोर्ट आया था, ठीक है, 2023 में एक रिपोर्ट आया था जहाँ पे एक नेशनल इमरजेंसी लगने की बात हो रही थी और पर्पस ये था कि कुछ पेशेंट थे जो गुलियन बेयर सिंड्रोम से ग्रसित थे। गुलियन बेयर सिंड्रोम एक तरह का रेयर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, शरीर की इम्यूनिटी इसमें नष्ट की जाती है, बॉडी का इम्यून सिस्टम गलती से अपनी बॉडी के पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है। अब बात करते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या होता है। अगर आप बेसिक कंसेप्ट पर ध्यान दो तो नर्वस सिस्टम तीन तरह के होते हैं जो मानव के शरीर में होते हैं, ह्यूमन में। एक होता है सीएनएस, दूसरा है पीएनएस और तीसरा है एएनएस।
फिलहाल हम यहाँ पर टारगेट करने वाले हैं पीएनएस के बारे में। सीएनएस जिसको हम कहते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिसमें ब्रेन और स्पाइनल कार्ड आता है, जिसमें ब्रेन और स्पाइनल कार्ड आता है। आ, फिर मैं कह रहा हूँ बायोलॉजी की जो क्लासेस होंगी वो यूट्यूब पे ज़रूर पढ़ना और सुनना, उसमें आपको ये सारी चीज़ें और डिटेल में पढ़ाऊँगा। पीएनएस में आपको आता है बच्चा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ये जो लिखा हुआ है जिसमें आपको एक क्रेनियल नर्व मिलता है, one is the cranial nerve, और दूसरा जिसे हम कहते हैं स्पाइनल नर्व, ठीक है, क्रेनियल नर्व और स्पाइनल नर्व आता है, ठीक है। तो ये जो होता है ये कहाँ किसको इफेक्ट डालता है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को, यानी ब्रेन से निकलने वाला जो क्रेनियल नर्व होता है, स्पाइनल कार्ड से निकलने वाला जो स्पाइनल नर्व होता है, उसको ये प्रभावित करता है। तो this is what, this is also the kind of autoimmune disorder. ज़्यादातर ये मेल में देखा जाता है और एडल्ट के केस में बीमारी ज़्यादा देखने को मिलती है। इसमें टिंगलिंग सेंसेशन हो जाता है, इसके अलावा लेग्स वगैरह में बीमारी आपको ज़्यादा देखने में आती है सिम्टम्स, यहाँ तक कि पैर वगैरह में, भुजाओं वुजाओं में, फेशियल मसल्स वगैरह में पैरालिसिस तक की बीमारी देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये काफ़ी सीवियर हो जाता है इस केसेस में गुलियन बेयर सिंड्रोम, और ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जहाँ पर हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है। बहुत सारी बीमारियां हैं जो अगर देखा जाए तो बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन से होती हैं, जिनमें इस तरह के सिम्टम्स आते हैं। जैसे आपको देखो तो कंपाइलोबैक्टर जेजुनी है एक वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन में अगर देखा जाए, एक एप्स्टीन बार वायरस है ईपीबी, और साइटोमेगालो वायरस है सीएमवी। तो देर आर सर्टेन, ये ऊपर बैक्टीरिया हो गया, नीचे दो वायरसेस हो गए, जिस तरह की बीमारियां कॉज करते हैं। और खासतौर से देखा जाए ट्रीटमेंट, अगर देखा जाए इसकी ट्रीटमेंट कैसे की जा सकती है, तो बोला जाता है भाई इंट्रावेनस इम्यूनोग्लोबुलिन थेरेपी दी जाए, है ना। इम्यूनोग्लोबुलिन एक तरह का प्रोटीन होता है जो शरीर के अंदर इम्यूनिटी बनाने की कोशिश करता है। Fine, IVIG contains intravenous immunoglobulin therapy होती क्या है, ये हेल्दी एंटीबॉडी को लेकर डिराइव करके, है ना, बॉडी के ब्लड में, ब्लड के साथ दिया जाता है। यानी ऐसे कह लो कि किसी हेल्दी इम्यूनोग्लोबुलिन वाले बंदे के ब्लड को लेकर आपके ब्लड को चढ़ाया जाता है, आपके ब्लड को चढ़ाया जाता है, और बॉडी के अंदर जो इम्यून सिस्टम, जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है, उसको शरीर के अंदर हेल्दी एंटीबॉडी की मदद से सही करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। तो healthy antibodies derive from the donated blood to module the immune system attack on the nerves. तो जो हमारा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होकर न्यूरॉन्स को डैमेज किया जा रहा है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को, ओके, उन्हें सही करने की कोशिश की जाती है। इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 5.0। देखो इंद्रधनुष, uh, इंद्रधनुष के बहुत सारे वर्जन्स हैं, बहुत सारे सीरीज हैं, 2.0, 3.0, 4.0। इस बार जो चर्चा का विषय है वो है इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 5.0, जहाँ पर मैटरनल यानी कोई गर्भवती महिला है या बच्चे को है, उसको सुरक्षित रखने के लिए डिफरेंट वैक्सीनेशन प्रोग्राम, जहाँ पे मैटरनल मॉर्टेलिटी और इन्फेंट मॉर्टेलिटी को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सके, इस तरह की इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष प्रोजेक्ट को समय के साथ साथ बढ़ाया जाता है और ज़्यादा बीमारियों को कवर किया जाता है और ज़्यादा विगरसली फॉलो किया जाता है। कभी दो साल तक के बच्चों को कवर किया जाता है, इस बार उठाकर इसको पाँच साल तक के बच्चों तक के IMMUNISATION प्रोग्राम को कवर किया गया है। इंटेंसिफाइड और इंटेंसिफाई इसको कर दिया गया और बेहद रूप में लाया गया। इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 5.0 क्या है, देखिएगा कुछ बीमारियों को लेकर जो ज़्यादा सीरियस लिया गया। एक तो आ, इसको लेकर आया है कौन? Union Ministry of Health and Family Welfare. इसको लेकर आया Union Ministry of Health and Family Welfare. और यहाँ पर एक रूटीन IMMUNISATION कवरेज होता है और ख़ासतौर से जिन बच्चों को कवर किया गया वो पाँच साल की उम्र तक के बच्चे होते हैं, प्यारे प्यारे से, और जो प्रेग्नेंट वीमेंस होती हैं उनके लिए ये पूरी स्कीम जो है लाई गई है। खासतौर से जो मिसल्स हैं और रूबेला वैक्सीनेशंस हैं उसके कवरेज को और ज़्यादा बढ़ाया गया है। कोशिश ये थी इस तरह के, इस तरह के वैक्सीन्स को पूरा करके और इस तरह की बीमारियों को एलिमिनेट कर दिया जाए 2023 तक, है ना। और ऐसा कहा जाता है 14 अक्टूबर 2023 तक इसका खात्मा हो चुका है इस तरह की बीमारियों को। जो इसका टारगेट था, जो मैंने सोर्सेज मुझे मिले हैं वो यही है। फाइव पॉइंट ओ में करना क्या है? फाइव पॉइंट ओ में पार्टिसिपेशन जो है वो जनप्रतिनिधि का ज़रूरी। जनप्रतिनिधि कौन है? आप, आम जनता, ठीक है, आम जनता। तो पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव्स को आप जनप्रतिनिधि कहते हैं। और जब तक लोग जागरूक नहीं होंगे तब तक इस तरह के मिशन जो होंगे भारत में कभी भी सक्सेस नहीं हो पाएँगे, ठीक है। आज भी आ, पढ़ाई लिखाई कम होना, लोगों को जागरूक कम होना कहीं ना कहीं इन चीज़ों से वंचित करता है। सो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स काफ़ी ज़रूरी है, काफ़ी हद तक अवेयरनेस होना चाहिए। इवन जिन लोगों को पता है, जैसे मैं आपको बताऊँ, मेरे काफ़ी साल पहले की बात बता रहा हूँ, पाँच सात साल पहले मेरे घर में एक महिला थी, काम करती थी, ठीक है, और उसका छोटा सा बच्चा था, ठीक है। तो वो क्या था कि अपने बच्चों को अभी तक उसने वैक्सीनेशन नहीं लगाया था। तो मैंने उसे पूछा, अरे मैडम ये बच्चा तुम्हारा खेल रवाती थी, बेचारी गरीब थी तो काम भी करती थी और साथ साथ अपने बच्चे को थोड़ा घूमाती थी। तो मेरे घर में थोड़ा डर डर लगता था, तो आराम से उसमें फ़र्श पे घुमाती थी, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं उसके बच्चे को पकड़ कर अपनी कार में बैठाया और लेकर गया और कहा, यहाँ यहाँ पे तुमको वैक्सीनेशन होता है, आप तुम ऐसे बच्चे को चला रही हो, है ना, पता नहीं इसको कौन सी बीमारी क्या हो जाए। और उस समय भी आई चल रहा था, आई ही था उस समय, नरेंद्र मोदी जी की ही सरकार थी, मिशन इंद्रधनुष वगैरह आप सुन ही रहे हैं, उन्हीं के टाइम से लाई लाई गई चीज़ें हैं। तो मैंने वैक्सीन लगवाए थे और उस, उसका पूरा कार्ड तक सरकारी हॉस्पिटल में बनकर मिल रहा। सोचो जो चीज़ें मुफ्त में मिल रही हैं तब भी आज भी काफ़ी लोग ऐसे हैं जो ध्यान नहीं दे रहे हैं, ये गलत है। तो यहाँ की भी मैं आपको कह सकता हूँ थोड़ा सा कि हाँ, मैं अपनी तारीफ़ ही कर रहा हूँ कि मैंने उस महिला को जागरूक किया, बैठा के ले गया, पता नहीं उसके बाद बाद का वैक्सीन लगवाया नहीं लगवाया, एक दो बार तो मैंने पूछा, उसने बोला हाँ भैया बाबूजी लगवाए हैं, बाकी उसके बाद क्या है मुझे नहीं पता, ठीक है चलिएगा। तो थोड़ा सा आप लोगों को भी ध्यान देना होगा कि सरकार कितना कर ले, है ना, कितना कर ले सरकार। जैसे बहुत लोग मुझसे बोलते हैं सरकारी नौकरी खत्म है, तो सरकारी नौकरी मिलने बाद काम कौन करता है, ये भी तो एक प्रॉब्लम है, ठीक है ना। अब आप खुद ही देखिए बी एस एन एल सब बिक ही जाएगा, क्यों? क्योंकि वहाँ जाकर आप काम ही नहीं करते। अभी कोई तो लगता है कि गवर्नमेंट जॉब ही लोग इसलिए लेते हैं, जो मेरा अपना ओपिनियन है, है ना, व्यक्तिगत, कि वहाँ काम वाम करना नहीं है, सरकारी पेंशन सरकारी चीज़ें सब आ ही रही हैं, कोई दिक्कत विक्कत है नहीं, आराम से रोजी कपड़ा मकान चलेगा, काम धाम करने की ज़रूरत क्या है। तो मुझे भी लगता है कि यहाँ पे सरकार कितनी भी ईमानदार आ जाए क्या कर लेगी, है ना, अगर कुछ लोग अगर समाज में ऐसे ही होंगे तो।
Since its inspection is 2014 से देखिए, है ना, 11 फेजेस ऑफ मिशन। अभी अलग अलग फेज में लाया गया ना, बारहवां फेज हैविंग वैक्सीनेटेड 5.06 चिल्ड्रन को लगाया गया और करीब 1.25 करोड़ में, करोड़ प्रेग्नेंट वीमेन है, अब उनको फ़ायदा मिला। 2014 से लगातार ये इंस्पेक्शन चल रहा है मिशन इंद्रधनुष, और सारे बच्चों और प्रेग्नेंट वीमेन्स को इसके अंदर कवर किया गया है और पूरी तरह से सारे के सारे IMMUNISATION कवरेज इसके अंदर है जो किए गए हैं, और वो भी स्पेसिफाई है एरिया वाइज। जैसे मान लो मैं एक्चुअल में गोरखपुर साइड का हूँ जो कि ईस्टर्न यूपी की तरफ पड़ता है, तो ईस्टर्न यूपी में गोरखपुर में आपने सुना होगा एक एंसेफेलाइटिस एक बड़ी कॉमन बीमारी है, जापानीज इंसेफेलाइटिस, ठीक है, जो वेल्लोर उल्लोर उधर पहले तमिलनाडु में था, पीछे के लेक्चर से मैंने आपको पढ़ाया भी है, तो वो बीमारी उस एरिया में बहुत होती है, ठीक है, तो वहाँ पर एक्चुअल में उस बीमारी को भी कवर किया गया। जब 4.0 प्रोजेक्ट आया था, 4.0 या 3.0 जब इंद्रधनुष मिशन था उस समय उसको भी कवर किया गया। तो ये उस पर भी डिपेंड करता है कि उस एरिया में कौन सी बीमारी चल रही है। अब जहाँ पे जापानीज इंसेफेलाइटिस नहीं, वहाँ कहाँ भाई वैक्सीन लगाओगे फालतू में, ठीक है, ये चीज़ें होती हैं। और इसके अलावा प्रीवियस फेजेस में जो टारगेट थे वो दो साल थे, अब भैया यहाँ पे पाँच साल तक के बच्चों को कर दिया गया, अच्छी बात है। और वैसे भी देखा जाए तो यूनिवर्सल IMMUNISATION प्रोग्राम जो भारत में पहले से चला आ रहा है, है ना, उसके अंदर जो कंपन है उसमें कंपेन जो लाया गया उसमें कौन कौन सी बीमारियों को फोकस किया गया था, तो बीसीजी, ओरल पोलियो वैक्सीन है ना, आईपीवी, पेंटावैलेंट, रोटा वायरस, पीसीवी, मेजल्स, ये सारी की सारी बीमारियाँ, और रूबोला वायरस है ना, ये सारी की सारी बीमारियों को पीछे से भी कवर किया जा रहा है और बाकी इसको और ज़्यादा इंटेंसिफाई किया जा रहा है। तो आईएमवी थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है, इंद्रधनुष फाइव पॉइंट आपके पेपर के लिए अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। अब एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर एक पोर्टल सिस्टम भी है, आप चाहें तो ऑनलाइन सुविधा के द्वारा इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। यूविन डिजिटल प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर जाइए। और अच्छा एक बात तो मैंने आपको बताई दी, यहाँ पर मिसल्स और रुबेला को काफ़ी ध्यान दिया गया है इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत। और दूसरी चीज़, यूविन एक ऐसा सिग्नल है जहाँ पे असल में क्या होता है, जो इन्फॉर्मेशन IMMUNISATION का है सारा कुछ मिल जाता है, और जो टारगेटेड पॉपुलेशंस होते हैं, है ना, उन लोगों को ऐसा सारा फ़ायदा मिलता है। और एक तरह से देखा जाए तो यूनिवर्सल IMMUNISATION प्रोग्राम के अंतर्गत ही है। अब जैसे कोई प्रेग्नेंट वीमेन है तो उसका पूरा वैक्सीनेशन कौन सा चलना चाहिए, उसकी पूरी रजिस्ट्री एक पूरी तैयार होती है, कब बच्चे के लिए कौन सा वैक्सीन लगना ज़रूरी है, प्रेग्नेंट वीमेन को अभी इस मंथ में क्या चेकअप करा लेना चाहिए, ठीक है, ये सारे के सारे जो सिस्टम है यूविन, यूविन करके पूरा एप्लीकेशन है, इस पर देखिएगा, है ना, ये अच्छा क्वेश्चन हो सकता है, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है। और आपको बताऊं तो 2021 में UPSC ने एक बार इस तरह से पूछा था इनमें से कौन सा ओपन, ओपन प्लेटफॉर्म है, उसमें कोविन वगैरह एप्लीकेशन उन्होंने दिया था UPSC ने। तो थोड़ा देखिएगा, ये यूविन है, यूविन का मतलब यूनिवर्सल से है, यू टर्म यहाँ से यूनिवर्सल, यूनिवर्सल टर्म को दिखा रहा है, यूनिवर्सल वैक्सीनाइजेशन को संबोधित कर रहा है, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, this is a very important topic.
अगले टॉपिक पे चलते हैं, नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक लिस्ट। पता है यहाँ पर यहाँ पर जो लोकल एरियाज़ वगैरह हैं या जहाँ पे लोग रहते हैं, उनको ये बोला गया कि मतलब सरकार की तरफ ही देखना, मैं आपको दिखाता हूँ कि भैया वहाँ पे ना सारे के सारे टेस्टिंग वेस्टिंग कराओ ताकि लोगों के अंदर कोई बीमारी चल रही हो ना, पहले ही से पता चल जाए तो उनका ट्रीटमेंट शुरुआत हो जाए। ठीक है, जैसे आपको बताऊं तो आपके घर में जो लोग 40 के ऊपर हैं, साल में दो बार ब्लड चेकअप करा लेना चाहिए, यूनिस, यूरिन चेकअप करा लेना चाहिए, और कुछ प्रॉब्लम वॉब्लम है तो भैया तीन तीन महीने में करा लो। ठीक है, ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। तो बस वही है national essential diagnostic list. Indirectly मैंने आपको इसका पूरा कंसेप्ट समझा दिया कि नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक, एसेंशियल मतलब जो ज़रूरी है डायग्नोज करना, उसकी एक लिस्ट है जो इसके अंतर्गत ली जाती है। Indian Council of Medical Research की क्या सोच है, देखो इन्होंने साफ साफ बोला कि भाई देखो revision process for the NEDL को लेकर ये इनिशिएटिव लेते हैं और साफ साफ कहते हैं कि by the end of 2024, ठीक है, साफ साफ कह रहे हैं stakeholders have been invited to propose the additions or deletions to the current list by the end of February 2024। The aim is to ensure the availability of essential diagnostic test at various level. इसको प्रोवाइड करना, और ये भी कहाँ प्रोवाइड करना, हेल्थ केयर फैसिलिटी पूरे इंडिया में प्रोवाइड करना। ओके, सही बात है, किसी बीमारी को हम बढ़ने दें उससे पहले अगर बीमारी पता चल जाए तो आसानी से ट्रीटमेंट हो जाता है ना, तो ये वही चीज़ है। और हम लोग उस कल्चर के हैं ना जहाँ पर जब तक कोई खांसी जुकाम बुखार को भी देखो छोटी छोटी चीज़ों को अवॉइड करते हैं जब तक कोई बड़े लेवल पे बीमारी पहुंच ना जाए, तो ये गलत है ना। तो वही चीज़ तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। Purpose and significance of national essential diagnostic list का क्या ज़रूरत है, ठीक है, बात करेंगे। पहली बार इस चीज़ को 2019 में आईसीएमआर द्वारा लाया गया क्योंकि ये ज़रूरी है हेल्थ केयर को और बेहतर तरीके से ले जाना। A wide range of general laboratory testing यहाँ पर की जाती है, डायग्नोज किया जाता है किसी कॉमन कंडीशंस में जहाँ पर डिजीज स्पेसिफिक टेस्ट किया जाता है। ठीक है, अब इससे देखिए H I V, hepatitis, tuberculosis और बाकी और भी टेस्टिंग है जो इसके अंदर हो जाती है। फाइन, तो इसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा ऐसी कोई चीज़ है नहीं, आईसीएमआर लेकर आया है और सारी बीमारियां। पहली बार 2019 में इसके बारे में बात हुआ था, करंट अफेयर्स में न्यूज़ में ये हर साल रहता है। ठीक है, इस बार फिर आ गया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी देखो 2014-18 में क्या कहा है, साफ साफ कहा है कि देखो पूरी दुनिया वालों, ठीक है, रिकमेंड रिकमेंड्स किया है पूरी दुनिया वालों को, उसी बेसिस पर जाकर हम नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक लिस्ट तैयार करना शुरू किया है। और इन विट्रो डायग्नोस्टिक सेंटर्स बनाए जाएंगे। इन विट्रो का मतलब जो जहां पे अवेलेबल है उन्हीं एरियाज के अक्रॉस, है ना, across various tiers of health care pyramids facilities with or without a laboratory on sites करना पड़ेगा। अब ये आप कैसे करो, ये सरकार का सिस्टम है। इन विट्रो का मतलब होता है जो चीज़ जहाँ पर है वहीं पर उनकी टेस्टिंग की जाए, ठीक है, क्योंकि अब ऐसा नहीं कि लोगों को ले जाके कहीं पहुंचाया जाए, कुछ आर्टिफिशियल कंडीशन डेवलप किया जाए। फायदा क्या है, essential diagnostic test public health में मिल जाए तो ठीक है, सिग्निफिकेंस Efficacy, accuracy, cost effectiveness होगा, टेस्ट टारगेट कंडीशंस आसानी से हो जाएगा, हाई डिजीज़ बर्डन नहीं होगा, किसी बड़े लेवल पर बीमारी जाकर आए इससे पहले ही पहले उसका पता चल जाएगा, डिजीज़ की डायग्नोसिस वगैरह जो हो रही है वो सारी चीज़ें हैं, तो आसानी से मैनेजमेंट हो जाएगा और हेल्थ केयर का एक अच्छा रिजल्ट आने वाला है। ठीक है, यानी हम अपने देश को, अपने समाज को, अपने देश को काफ़ी स्वस्थ रख सकेंगे, कहने का मतलब ये है। होना चाहिए और बड़े लेवल पर होना चाहिए। ओके, और मुझे तो लगता है कि आज नहीं लेकिन आने वाले समय में जैसे जैसे जागरूकता लोगों में बढ़ेगी और हो सकता है आने वाले समय में हमारे प्रधानमंत्री भी इस तरह की स्कीम्स और प्रोग्राम्स को बृहद लेवल पे चलाएं और कुछ इस तरह की टेस्टिंग सेंटर्स भी खोले जाए जहां पर हमारी माता बहनाएं, पिताजी, भाई, छोटे बहन, भाई बहन जितने भी हैं सब लोग, आप सब हमारे प्यारे प्यारे से, है ना, सारे भाई बहन छोटे छोटे, है ना, ये सब वहाँ जाकर आप ट्रीटमेंट्स मतलब आइडेंटिफाई कर सकते हैं इस तरह की टेस्टिंग, और हो सकता है कि एज के बाद डिसाइड कर दे इतने एज पे ये ये चीज़ें होनी चाहिए। अच्छी चीज़ है ये। Waste water surveillance, keep an eye for vector borne disease. देखो ये ऐसा है कि गंदे पानी से होने वाली बीमारियां, मुझे नहीं लगता कि आपको बताने की ज़रूरत है, मलेरिया और डेंगू से अच्छा कोई उदाहरण आपको मिल सकता है। इसीलिए कहते हैं भाई देखो पानी मत इकट्ठा होने दो, कूलर में पानी मत जाने दो, बारिश के समय में इस तरह की बीमारियां जो होती हैं उनसे बचने का एक अच्छा तरीका है। क्या होता है वेस्ट वाटर सर्वेलेंस में? देखो देर आर डिबेटेड, है ना, there are debate on the feasibility of using the waste water surveillance to track malaria and dengue in India. Bharat में बड़ा कॉमन है। और वेक्टर बॉर्न जो डिजीजेज होती हैं जनरली मॉस्किटो, स्टिक्स और फ्लाइज के द्वारा ही आ, फैलती हैं, जिनमें बहुत सारी बीमारियां हैं, मलेरिया, डेंगू, लिम्फेटिक फाइलेरिस, कालाजार, जापानीज इंसेफेलाइटिस और चिकनगुनिया। ये सारी की सारी बीमारियां कहीं ना कहीं वेक्टर बॉर्न होती हैं, मॉस्किटोज वगैरह के द्वारा ही जाती हैं। इनके फेवर्स में भी है, इनके अगेंस्ट में भी पॉइंट्स हैं। जैसे आ, इस तरह की चीज़ें क्या होंगी, अर्ली डिटेक्शन और मॉनिटरिंग हो जाएगी, कहीं पर किसी भी तरह की बीमारियां चल रही हैं तो कॉस्ट इफेक्टनेस इफेक्टिवनेस है, सस्ते में चीज़ें हो जाएंगी, शुरुआत में चीज़ें पता चल जाएंगी। ग्लोबल सक्सेस स्टोरीज भी काफ़ी अच्छा जाएगा। जैसे कोविड नाइन्टीन में अगर हमने चीज़ें इतने अच्छे से नहीं मैनेज की होती तो शायद वहाँ पर बड़े लेवल पर डेथ हो सकती थी। वहीं इसके अगेंस्ट से बात करें तो एंडेमिक नेचर ऑफ डिजीज़ है, ये किसी पर्टिकुलर जगह पर ही बार बार होता है। जैसे डेंगू मलेरिया बार बार क्यों कहते हैं गर्म जगहों पे होता है, इसका मतलब वो जो मॉस्किटोज और जो पैथोजेंस होते हैं वो उन्हीं एरियाज में ग्रो करते हैं। उसके अलावा वेक्टर बॉर्न चैलेंजेस हैं, ठीक है। अब ये वेक्टर बॉर्न चैलेंजेस है मतलब कि किस तरीके से आप जो वेक्टर है उनको चैलेंज, उनको कंट्रोल कर सकते हैं, ये उस कंट्री, उस जगह के पे डिपेंड करता है, क्योंकि यूनिवर्सल तो हो नहीं सकता। वहाँ पे किस तरह के से ड्रॉबैक हैं, कौन कौन सी कमियाँ हैं जो वहाँ के लोगों के हिसाब से वहाँ पर मैनेज, मैनेज कर रही हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं वेक्टर बॉर्न डिजीज़ के लिए, थोड़ा सा ध्यान रखना। वेक्टर बॉर्न डिजीज़ की सिचुएशन देखो तो अगर देखा जाए तो पब्लिक हेल्थ में इंडिया में काफ़ी बड़े इशूज़ हैं। दो सौ सैंतालीस reported deaths across the country 2021 में डेंगू वगैरह से देखा गया। तो ऐसा नहीं है ये बीमारी छोटी है, है ना, काफ़ी सुनने वाले लोगों को मुझे सुनने में आता है डेंगू वगैरह से डेथ होती है, हर साल ही होती है।
केटामिन की बात करते हैं, अगला टॉपिक है और ये बीस अगला टॉपिक है और कीटामिन में हम लोग बात करेंगे कुछ एक शख्स की जो बड़े पॉपुलर शख्स थे, जिनका नाम है मैथ्यू पेरी। एक यूएस कनाडा एक्टर रहे हैं और इनकी डेथ होती है और इनकी डेथ होती है केटामिन के प्रभाव से। तो केटामिन वैसे भी पीछे के सालों में भी इम्पोर्टेंट रहा है है ना? पीछे भी तेईस चौबीस के लिए भी मैंने कराया है इसको, ठीक है? It is very very important ketamine, देख लीजिएगा। और इन पे बाद में चलकर जो कुछ दवाइयों का सेवन जो उन्होंने किया था केटामिन का, जिसे हम लोग केटालार भी कहते हैं इस दवा को, इसका दुष्प्रभाव था जिसकी वजह से इनकी मृत्यु हुई थी। तो वो केटामिन भी न्यूज़ में रहा है, तो क्या पता केटामिन भी आपके पेपर में कभी आ जाए कि हाल ही में एक केटामिन न्यूज़ में रहा है ना, जो एक एक्टर हैं मैथ्यू पेरी जो यूएस कनाडा एक्टर हैं, है ना, उनका जो है वो क्या है, इस तरह के न्यूज़ वगैरह करके UPSC जब क्वेश्चन देता है। आपको बताऊं तो ये एक तरह से एक एनेस्थीसिया की तरह काम करने वाला एक मेडिसिन ही समझ जाओ, जो सर्जिकल प्रोसीजर्स के समय में पेन वगैरह से रिलीफ देने के लिए किया जाता है। जो एक तरह के कंपाउंड्स हैं, फेंसिलिडीन इसी से बनाया जाता है, इसी से बनता है और ये एक तरह से हेलुसिनेजिक सब्सटेंस है, यानी आपको पूरी तरह से हेलुसिनेट कर देता है। आ, मतलब कहते हैं ना कि क्या बोलते हैं हेलुसिनेशन, तो आप समझते हैं ना, जैसे कि आपको आम, जैसे नहीं आपने वो देखा होगा लाई डिटेक्टर्स वगैरह में आपको थोड़ा हेलुसिनेट कर लिया जाता है, है ना। तो लाई डिटेक्टर जैसे आपका दिमाग बहुत ज़्यादा कंसेस उस तरह से नहीं रहता तो आपकी नर्वसनेस वगैरह हो जाता है। तो कीटामिन ऑपरेट्स ब्लॉकिंग था, लेकिन कीटामिन से प्रॉब्लम क्या हुआ, इसकी वजह से एनएमडीए जो रिसेप्टर था, है ना, ये रिसेप्टर ब्लॉक हो गया और जिसकी वजह से ब्रेन और स्पाइनल कार्ड में काफ़ी इफेक्ट गया, जिसकी वजह से वहाँ पर ग्लूटामेट करके एक न्यूरोट्रांसमीटर होता, उसका अमाउंट काफ़ी बढ़ गया और जिसकी वजह से पता चला कि उस उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई। तो ये केटामिन करके जो पेन किलर है, ये भी न्यूज़ न्यूज़ चर्चा का विषय रहा। और इस तरह के जो एनेस्थेटिक जो दवाइयाँ जो दी जाती हैं, ये साइडेलिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है, जिसमें काफ़ी तरह से दिक्कतें आती हैं और इस दिक्कत की वजह से ही इनकी मृत्यु हुई है, जो न्यूज़ में रहा है। तो मुझे लगा एक बार केटामिन आपको बता दूं, इतना पॉपुलर है नहीं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो आपके पेपर के लिए, लेकिन चलते चलते में एक बार केटामिन न्यूज़ में रहा है तो एक बार सुन लेना, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। और इसमें कितना टाइम लगता है, पाँच से सात मिनट, है ना। ये बॉडी को डिफरेंट तरीके से इफेक्ट डालता है, हेलुसिनेट करता है, हमारे सेंसरी परसेप्शंस वगैरह को इफेक्ट डालता है, डिसोसिएशंस, कंसिस्टेंस वगैरह का लॉस होता है, मेमोरी इंपेयरमेंट होता है, है ना, मेमोरी वगैरह में दिक्कत आती है। Ketamine is classified as a schedule S drug के फॉर्म में इसको क्लासीफाई किया गया है केटामिन को, ठीक है। शेड्यूल एस ड्रग्स में जनरली 536 ऐसे मेडिकेशंस हैं, दवाइयाँ हैं, खासतौर से नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक जो सब्सटेंस हैं उनको यूज़ किया गया है, जिनसे डिलूजन्स होते हैं, हेलुसिनेशंस होते हैं, साइकोसिस होती है, सिडेशंस होते हैं।
हिप्नोसिस होती है, वही मैं हिप्नोटाइज ही आपको कह रहा था, करने के लिए लिया जाता है। इनको ऐसा नहीं है कि आप किसी को भी बाहर दे सकते हैं, बहुत ही प्रिस्क्रिप्शंस वगैरह के थ्रू ही दिए जाते हैं। इनका पूरा रिपोर्ट बनता है, शेड्यूल शेड्यूल एक्स जो ड्रग्स होते हैं इनका ए टू जेड कहाँ से बनते हैं, कहाँ कौन सा डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है, कौन सा पेशेंट लेता है, कौन सा मेडिकल शॉप से दवाइयाँ निकलती हैं, ये सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा ज़रूरी। इनका लाइसेंस जो होता है हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के थ्रू ही जाता है, जिससे इनका कभी भी कोई मिसयूज़ ना हो सके। ठीक है, तो ये एक केटामिन करके एक न्यूज़ रहा है, तो थोड़ा ध्यान देना, मैथ्यू पेरी वाला जो केस है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। बाकी अंत में चलते चलते ये टेलीग्राम चैनल है, यहाँ से जाके आप पीडीएफ ले लीजिएगा। ये टेलीग्राम मैं आपको हमेशा बोलूँगा, stay connect with this Telegram, ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और भविष्य में भी यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें जो साइंस एंड टेक और इन्वायरमेंट, ठीक है, ये दो ही विषय है, साइंस एंड टेक और इन्वायरमेंट, इनसे जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है आपको यहाँ पर मैं डिस्कस करके दे देता हूँ। फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी मैं आपको मिल जाऊँगा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। इसके अलावा यूट्यूब पर ये सारे के सारे वीडियोज़ होते हैं, लगातार अपलोड होते हैं और यहीं पर आपको जुड़े रहना है। ये टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब, ये this is my suggestion to everyone. बाकी देखिए, अगर फेसबुक इंस्टाग्राम, मैं तो आपको बहुत ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा फेसबुक इंस्टाग्राम में जाकर अपना समय बिताइए, क्योंकि बिताइए क्या बकवास ही है। तो हमारे ख्याल से जो आपके हाथ में मोबाइल फ़ोन है आपका सबसे बड़ा एनमी है, ठीक है, आपका सबसे ज़्यादा समय भी बर्बाद करता है अगर आपको अपने मोबाइल पर कंट्रोल नहीं। आप जैसे ये क्लास देख रहे हैं तो वहाँ पर कंट्रोल हो गया, इसके बाद आप शॉर्ट रील्स देख रहे हैं आपका अनकंट्रोल हो गया। क्योंकि काफ़ी अच्छे अच्छे बच्चे आज पीटी से नहीं निकाल पा रहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में जाके वो अपना इतना समय बर्बाद करते हैं उन्हें पता ही नहीं चलता। ठीक है, हम लोग तो चलो ठीक है, थोड़ा बच्चों से जुड़ने के लिए फेसबुक और इंस्टाग्राम ज़रूरी है, क्योंकि नहीं जुड़ेंगे तो हज़ार लाखों बच्चों के साथ हर साल मैं कम से कम पच्चीस तीस हज़ार बच्चों को तो मैं पढ़ाते पढ़ाता हूँ, और करीब दस साल से बीस साल हो गए पढ़ाते पढ़ाते, दो हज़ार तीन से पढ़ा रहा हूँ, दो तीन से, है ना, दो के जुलाई से, यानी हाँ करीब करीब इत बीस बाईस साल हो गए। अब बताओ बीस बाईस साल में इतने सारे बच्चे हैं, कई बच्चे हैं जो छठा सत्ता टाइम उनसे जुड़ पाना कहाँ आसान है, ठीक है। और नंबर वंबर भी समय के साथ बदलते रहते हैं। अब तो थैंक गॉड ये टेलीग्राम वगैरह आ गया जहाँ पर मैं अपनी चीज़ों आपको शेयर कर सकता हूँ, और मेरे जो नंबर वगैरह बदलते हैं मैं टेलीग्राम चैनल पर आपको शेयर भी कर देता हूँ, ठीक है, कि ये मेरे नए नंबर हैं, यहाँ पर किसी को अर्जेंट है तो वहाँ पे बात कर सकता है, ठीक है। नहीं तो पहले बहुत दिक्कत होती थी, पहले ये चीज़ें कहाँ थी दो हज़ार दस के पहले, ठीक है। अब धीरे धीरे अब, अब खुद ही देखो, हम लोग अपने पुराने दोस्तों से, फैमिली मेम्बर से ग्रुप बनाकर जुड़े हुए हैं, काफ़ी अच्छा है, इसका फ़ायदा भी है। लेकिन अभी अभी ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा आपको सोशल मीडिया पे जाना है, अभी थोड़ा कंट्रोल करो, ठीक है। बाकी हाँ, अगर ये क्लासेस वगैरह साइंस एंड टेक एनवायरनमेंट की आप सुनना चाहते हैं और लगता है कि यहाँ पर तीस प्लस क्वेश्चन तो आते हैं जो मैं गारंटी देता हूँ, और यहाँ पे अगर बीस करना चाहते हैं, बीस बीस प्लस करना चाहते हैं, तो आप स्टैटिक वगैरह भी अगर सीखना है मेरे साथ, है ना, स्टैटिक विद करंट के साथ, तो पूर्वांचल इस एप्लीकेशन को जाइए, गूगल पर जाकर सीधा डाउनलोड कीजिए और यहाँ पर कुछ courses हैं जो आपको मिल जाएंगे। ये दो ही विषय है जो मैं आपको कराता हूँ, है ना, कोशिश करता हूँ। और ये सब्जेक्ट ऐसा है कि जिसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है कंटेंट्स की, कि स्पेसिफिक कंटेंट की। कंटेंट तो यूट्यूब से भरे हुए हैं, शायद मुझसे ज़्यादा अच्छा पढ़ाने वाले लोग आपको मिलेंगे, ऐसी बात नहीं है, और मुझसे ज़्यादा श्योर करने वाले लोग मिलेंगे, वो शायद आपको हो सकता है कि पचास ही क्वेश्चन दे दें और बस यही पचास क्वेश्चन पढ़ लो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ तो आपको बहुत सारी चीज़ें पढ़नी पड़ रही हैं। तो वो देख लेना, अगर यहाँ है तो आप ये स्कैन कर लेना कोड और आपको ये एप्लीकेशंस वहाँ पे भी मिल जाएंगे। बाकी ये किताबें हैं, इन किताबों को लगातार अपडेट किया जाता है। लास्ट में मैं आपको एक बार बता ज़रूर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि इसलिए क्योंकि काफ़ी लोगों का काम हो चुका है, वो लोग निकल जाते हैं। काफ़ी लोग जिनको लगता है नहीं नहीं अभी कुछ और चीज़ें हैं जो जाननी है तो वो देखते हैं। बाकी चलिए दोस्त, अगले लेक्चर में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद।